दोस्तों बहुत बहुत स्वागत करता हूं मैं आपका आपके अपने चैनल Dear Sir में। तो हम लाइव आ चुके हैं फाइनली। थोड़ा सा इंतज़ार ज़रूर कराया, लेकिन इंतज़ार का बहुत फ़ायदा मिलेगा आपको, इंतज़ार का पूरा फल मिल जाने वाला है आज के इस लाइव सेशन में। तो जल्दी से आ जाइए और जुड़ जाइए हमारे इस बहुत ही बेहतरीन से लाइव सेशन में, जिसका बेनिफिट आपको आपके एग्जाम में होगा। आप मुझे जल्दी से बता दीजिए कि क्या आपको मेरी आवाज़, मेरी वॉइस सही से आ रही है, क्या वीडियो क्वालिटी आपकी बहुत सही है, मज़ा आ रहा है देखने में कि नहीं, मुझे जल्दी से बता दीजिए। तो मेरे सामने कमेंट्स हैं जैसा कि मैं पढ़ पा रहा हूँ। हम्म, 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 हम्म। बच्चे कह रहे हैं hi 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 hello hi hello, सब हाय हेलो कह रहे हैं। So a very good evening guys. तो हम तैयार हैं ट्वेल्थ क्लास के लिए। ट्वेल्थ वालों आपके लिए पूरी तैयारी के साथ, गाजे बाजे के साथ मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। बहुत कम टाइम रह गया एग्जाम में, लेकिन मैं अपनी पूरी तैयारी करके आया हूँ कि मैं आपको पूरे अच्छे से स्मार्ट तरीके से मार्क्स दिलवा के जाऊंगा। तो मुझे थम्स अप दीजिए, वीडियो को लाइक करके मुझे बता दीजिए क्या आप रेडी हैं, क्या हम शुरू करें। जल्दी से थम्स अप दीजिए और मुझे बताइए कि क्या आप रेडी हैं। जैसे कि मैं देख पा रहा हूं बच्चे कह रहे हैं thank you, thank you कह रहे हैं, गुड इवनिंग कह रहे हैं, सब बहुत खुश हैं, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आ, बहुत मज़ा आता है, really enjoy talking with you guys. मुझे बड़ा मज़ा आता है जब मैं आपसे बात करता हूँ, आपको समझाता हूँ, सिखाता हूँ नई नई चीज़ें। सो ये मुझे बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ यही लगती है मुझे लाइफ में। ठीक है, अब बस मैं चाहता हूँ कि जल्दी से शुरू कर लें, तो आप जल्दी से आ जाइए, जल्दी से आ जाइए ताकि हम शुरू कर सकें। अब मुझे थम्स अप दे दीजिए, वीडियो को, इस लाइव सेशन को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दो ताकि उन तक भी ये सेशन पहुंच जाए, क्योंकि सेशन बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है और इस सेशन में जो जो हम बातें करेंगे वो बहुत ही मज़ेदार रहने वाली हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ इंपॉर्टेंट बातें। तो अभी के लिए एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं, बहुत सारे बच्चों को ये नहीं मालूम है कि मैं उनके लिए ट्वेल्थ क्लास की वीडियोज ऑलरेडी बना चुका हूं। तो मैं आपको दिखा देना चाहता हूं दोस्तों कि जैसे आप हमारे चैनल पर जाओगे तो आपको बहुत ही रिसेंट वीडियोज में दिख जाएंगे कि पोएम की वीडियो, Aunt Jennifer's Tigers की पोएम की वीडियो तो आज ही मैंने अपलोड की सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। बड़ी मजेदार वीडियो है, अगर अभी तक आपने ये वीडियो नहीं देखी जरूर देखना, एग्जाम से पहले देख के जाना, आपको बहुत फायदा हो जाएगा। फिर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना, क्वेश्चन हलवा लगेंगे। ठीक है, दूसरा आपके सामने दिख रहा है रिपोर्ट राइटिंग। आप लोगों ने कहा मुझसे रिपोर्ट राइटिंग ही बनाओ, ये रही रिपोर्ट राइटिंग की वीडियो, बड़ी अमेजिंग वीडियो। रिपोर्ट राइटिंग की ट्रिक क्या है करने की, कैसे कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा लिख सकते हो, उसमें मैंने आपको सिखा रखा है। एक A Thing of Beauty की वीडियो, आपकी दूसरी पोएम, दो ही पोएम आपके एग्जाम में आ रही है, अगर आपको मालूम नहीं हो तो बता देता हूं कि दो पोएम आपकी एग्जाम में आएंगी, A Thing of Beauty और Aunt Jennifer's Tigers, और दोनों की ही वीडियो हमने आपके लिए बनाई हुई है। तो अगर आपने वीडियोस नहीं देखी है, चैनल पे जाके जल्दी से देख लेना इस लाइव सेशन के बाद। ठीक है जी, एक और बात है, एक और आपकी अनसीन पैसेज की वीडियो आप कहते हो कि नहीं बना रखी, वो भी आपके लिए बना रखी है। अगर मैं थोड़ा सा भी ऊपर जाके देखता हूँ ना तो यहाँ पे आपको दिख जाएगी अनसीन पैसेज की वीडियो, ये रही। यहाँ पे अनसीन पैसेज की वीडियो वन मिलियन से ज़्यादा लोग देख चुके हैं, तो आप भी देख लीजिए। और और अभी और बहुत सारी बातें करनी है मुझे, बीच बीच में बताऊंगा जल्दी से, ठीक है। तो अनसीन पैसेज की अभी ये वीडियो देख लेना। और आप लोग कहते हो कि सर जॉब एप्लीकेशन की वीडियो बनाओ ना, ये रही आपके सामने जॉब एप्लीकेशन की वीडियो। तो ये रिसेंट वीडियोज में आपको दिख जाएंगे। और एक और तरीका है कि प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है आपके लिए, सिर्फ आपके लिए कि आपको दिक्कत ना हो, अलग से प्लेलिस्ट बना दी class twelfth term two, class twelfth term two की अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है। जैसे मैं इसे ओपन करके देखता हूं, हाँ भैया खुल जा सिम सिम, खुल गया। तो यहाँ पे भैया आवाज बंद हो जा सिम सिम, ठीक है जी, बंद हो गया। तो यहाँ पे आपकी क्लास ट्वेल्थ से रिलेटेड, Term 2 से रिलेटेड जितनी भी वीडियोस हैं, जितने भी टॉपिक्स हैं बना रखे हैं। इनविटेशन राइटिंग की आप बोलते रहते हो, इनविटेशन राइटिंग रिप्लाई की बना रखी है सर, ये रही इनविटेशन राइटिंग की भी, जॉब एप्लीकेशन की भी, रिपोर्ट राइटिंग की भी है, लॉन्ग आंसर कैसे याद करें उसका भी तरीका बता रखा है, ठीक है। और ये पोएम आ गई आपकी आंट जेनिफर आ गई, और रिसेंटली जो हमने करी है A Thing of Beauty, ये दोनों ही आपकी पोएम भी यहाँ कवर्ड है, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा आपका छोटा सा सिलेबस है। पहली बात, इंग्लिश से डरो मत, छोटा सा सिलेबस है जिसमें से मैक्सिमम चीजें मैं ऑलरेडी कवर करा चुका हूं, ठीक है। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप घबराओ नहीं, जो बातें मैं आपको बस बता रहा हूं ना उन्हें फॉलो कर लो। स्मार्ट तरीका बताता हूं भाई मैं पढ़ने पढ़ाने का, मैं आपको फंसाऊंगा नहीं, डराऊंगा नहीं। ये डरने डराने का काम ना बुजदिलों का होता है, जो वाकई में ब्रेव होते हैं ना वो डरते नहीं है, चाहे एग्जाम हो या जिंदगी का एग्जाम हो, ठीक है। तो कोई डरने वाली बात है ही नहीं, तो हम डरे क्यों, डरने वाली तो कोई बात है ही नहीं। और अब हम बात करते हैं जल्दी से, पहले हम देखेंगे Flamingo. तो बता देना चाहता हूं कि आपका सिलेबस क्या है, शॉर्ट में समझते हैं सिलेबस क्या है, वैसे तो आपको मालूम ही होगा, फिर भी एक बार देख लेते हैं। Flamingo में आपके दो चैप्टर्स आ रहे हैं, दो पोएम आ रही हैं, दोनों पोएम मैंने आपकी करा दी हैं। आंट जेनिफर टाइगर, उसकी भी वीडियो बना रखी है, प्लेलिस्ट में है, वरना टॉपिक नाम बाय डियर से लिख के सर्च करोगे तब भी मिल जाएगी। और दूसरी पोएम आपकी कौन सी थी भाई, A Thing of Beauty, वो भी मैंने आपको करा रखी है, ठीक है। बचे आपके दो चैप्टर्स, वो आज के इस लाइव सेशन में हम कवर करेंगे। दो चैप्टर्स में पहला चैप्टर है The Rattrap और दूसरा आपका indigo. दोनों बहुत मजेदार चैप्टर्स हैं, सच में ऐसी कहानियां हैं जो मैं चाहूं भी ना कि बोर हो जाऊं, मैं बोर नहीं हो पाता, ऐसी ये वाली स्टोरीज है। तो इनको समझते हैं क्या पूरी स्टोरीज है, कैसे उसे कट शॉर्ट करके दिमाग में रखा जा सकता है, वो देखते हैं। एग्जाम के point of view point of view से क्या क्या इंपॉर्टेंट है वो देखेंगे, ठीक है। सो मैक्सिमम बातें जो जो मोटी मोटी बातें थी मैंने आपको बता दी हैं। क्या आपको सब कुछ समझ में आया, कोई डाउट तो नहीं है, कुछ नहीं है, मेरे सामने कॉमेंट्स हैं। तो जल्दी से अगर इस लाइव सेशन को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो अपना प्यार दिखाओ, लाइक करो। हाँ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना, क्योंकि नोटिफिकेशन आते रहेंगे। अभी रोज लाइव आऊंगा एग्जाम से पहले आप तक, और बहुत प्यारा सा कंटेंट आपके लिए निकाल के लाऊंगा, ठीक है जी। तो भाई लाइव लाइक करके मुझे बता दें। तो अभी तक जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ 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 सो अभी तक मोर देन 1054 लाइक्स मुझे यहाँ पे नजर आ रहे हैं। बहुत अच्छी बात है, आपने मोर देन वन के लाइक कर रखे हैं यहाँ पे, अगर मैं देख पाऊँ। ओके सो ओके सब तैयार हैं, सारे थम्स अप भेज रहे हैं, तो हम स्टार्ट कर सकते हैं। मैं बार बार बोलूंगा नहीं कि भाई आपको कुछ समझ आ रहा है तो पूछ लो, आप खुद ही पूछ लेना कमेंट में, ठीक है। और कोई बात बहुत अच्छी लगती है तो लाइक कर देना, सेशन को शेयर करते रहना, ठीक है। तो दोस्तों without any further delay let's get started. Okay so हमारा चैप्टर है the rattrap. तो हम बात करेंगे रैट ट्रैप की। जैसे कि रैट ट्रैप के नाम से ही पता चलता है, रैट ट्रैप क्या होता है। रैट ट्रैप का मतलब होता है चूहा दान, हिंदी में बोले तो चूहा दान। अब चूहा दान इस कहानी में कहां आता है वो देख लेते हैं। तो ये कहानी है बेसिकली, पहले मोटा मोटा समझा देता हूं फिर डिटेल में समझाऊंगा। पहली बात, माइंड को क्लियर रखो, रटने की एकदम कोशिश मत करना, बिल्कुल रटने की कोशिश मत करना, क्लियर माइंड रिलैक्स होकर सीखना, ठीक है। वर्ड्स पे ध्यान देना, जो वर्ड्स मैं इस्तेमाल कर रहा हूं वही आपको इस्तेमाल करना है एग्जाम में, इंग्लिश में, ठीक है। एग्जाम हिंदी में नहीं लिखा जाएगा, इंग्लिश में लिखना है आपको, ठीक है। सो रैट ट्रैप का मतलब वैसे तो चूहा दान होता है। अब ये कहानी है एक ऐसे इंसान की जो अकेला है और जो चूहे दान बेचने का काम करता है, यानी एक सेलर की है जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं पेडलर, ठीक है। तो एक पेडलर की कहानी है, वो सिर्फ चूहेदान बेच के ही अपनी रोजी रोटी नहीं कमा पाता, क्योंकि उसकी इतनी कमाई नहीं होती, बेचारा भूखा रहता है, बहुत ही बदहाल है, बहुत बुरी हालत है उसकी, ना उस पर पहनने के ठीक से कपड़े हैं, ना उसने ठीक से खाना खा रखा है, तो बड़ा परेशान रहता है। तो वो क्या करता है इसके लिए कि जब उसकी कमाई नहीं हो पाती तो कमाने के लिए फिर वो दूसरे रास्ते निकालता है आदमी, और क्या करेगा जब उसको कमाने खाने कमाने खाने नहीं उसके अखराजात पूरे हो पाते तो क्या करता है भाई, वो चोरी चकारी करता है, वो ये करता है। तो ये क्या करता है, ये क्या करता है, ये एक थीफ भी है। क्या है, एक थीफ भी है, ये स्टील भी करता है, चीज़ों को स्टील भी करता है, पैसों को स्टील भी करता है, और एक ये बेगर भी बन जाता है, भिखारी भी हो जाता है। क्या करता है, कभी तो चोरी करके खा लिया, कभी भीख मांग के खा लिया, कभी चूहेदान बेच के खा लिया। ये है इसका पूरा जो इसका लाइफ स्टाइल है वो ये है, ठीक है, इतना क्लियर है। अब ये कहानी एक ऐसे इंसान की है, अचानक ना इसके दिमाग में एक थॉट I कि मैं चूहेदान तो बेचता हूं, रेड ट्रैप तो बेचता हूं, लेकिन ये दुनिया भी तो एक रेड ट्रैप है जिसमें जो चारा डाला जाता है, जैसे एक चूहादान होता है ना, उसमें चूहा पकड़ने के लिए ना हम ना देसी घी की रोटी ऐसे लटकाते हैं ताकि जो चूहिया है या चूहा है वो ऐसे ऐसे आए, उसको देखते हुए आए, और जैसे ही वो उसको खाने की तरफ दौड़े वहीं पर वो पकड़ा जाए, बस दैट्स द मोमेंट. और यही सबसे खूबसूरत मैसेज है इस पूरे चैप्टर का कि दुनिया भी तो एक ऐसा ही चूहेदान है जहां पे बेट के नाम पे आपको एक चारे के नाम पे फंसाने के लिए बहुत सारी चीजें हैं, दुनिया का ऐशो आराम है, पैसा है, या ये खूबसूरत चीजें जो आपको लुभावनी लगती हैं, अट्रैक्टिव चीजें हैं, जिसे हम कहते हैं लग्जूरियस चीजें हैं, जितनी भी आपको लग्जरी नजर आती हैं, ये सारी चीजें क्या हैं?
ये कुछ और नहीं, सिर्फ एक चारा है, एक बेट है आपको फंसाने के लिए, आपको ट्रैप करने के लिए, ये एक जाल में फंसाने का तरीका है। जैसे ही आप इन चीजों की तरफ जाते हो, आप आईफोन खरीदने की तरफ जाते हो, आप महँगी गाड़ी ऑडी बीएमडब्ल्यू खरीदने की तरफ जाते हो, तो आप ये भूल जाते हो कि आपकी जिंदगी का जो सबसे खूबसूरत चीज है, आपका सुकून, जो सेटिस्फेक्शन, खुशियां, वो सब खत्म हो जाती हैं। आप फंस जाते हो उसी में, आपको कभी सुकून नहीं मिलेगा। क्यों? और कमाऊंगा, और कमाऊंगा, बहुत कमाऊंगा, पूरी दुनिया का पैसा कमा लूंगा, अब उससे ऊपर निकलूंगा, अभी आईफोन 13 लिया, 14 लूंगा, फिर 15 लूंगा, और गाड़ी कौन सी ली है, अभी मैंने ली है स्विफ्ट ली है, अब बढ़ूंगा वरना लूंगा, बीएमडब्ल्यू लूंगा, फिर रोल्स रॉयल्स लूंगा, और ऐसे बढ़ते बढ़ते ख्वाहिशें आपको फंसा देती हैं और आपकी लाइफ का जो सुकून होता है वो खत्म हो जाता है। आप अपने कैरेक्टर से कॉम्प्रोमाइज करते हो। और ये जो बातें बोल रहा हूँ एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सिर्फ इससे रिलेटेड ही क्वेश्चन नहीं आते, इस कहानी का क्या मैसेज था उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन आते हैं। और अगर आप उनके आंसर में अपनी तरफ से ये वर्ड्स यूज करते हुए, अच्छे अच्छे वर्ड्स यूज करते हुए अपने थॉट्स लिख के आते हो और इस, इसके ऊपर बेस ही होंगे बेसिकली ये सारे थॉट, तो आपको मार्क्स मिलते हैं। ठीक है, तो इस कहानी का यही मोटिव है क्या कि दुनिया एक रैट ट्रैप है, जहां जितने भी कंफर्ट्स हैं ना, जितने हमें कंफर्ट्स नजर आते हैं, ये एक बेट है, ये एक चारा है सिर्फ आपको ट्रैप करने का। ये वर्ड यूज करना ट्रैप, ठीक है, आपको ट्रैप करने का एक तरीका है, आपको फंसाने का एक तरीका है, और जिसमें आप फंस जाते हो और फिर आपकी आज़ादी खत्म हो जाती है, आप खुश नहीं रह पाते हो। तो ये पूरा बेसिकली मैंने आपको पूरा रस बताया अभी मोटा मोटा इस कहानी का। यहां तक सबको समझ में आया, मजा आ रहा है, कोई दिक्कत तो नहीं है, कुछ पूछना है जल्दी बताओ। <clears throat> तब तक हम गला गीला कर सकते हैं, कर सकते हैं। <clears throat> जल्दी बताओ, यहां तक किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है ना मेरे दोस्त? सच बता रहा हूं, जब मैंने अपनी ट्वेल्थ क्लास में ये स्टोरी पढ़ी थी, ये चैप्टर पढ़ा था, I still remember, I really loved that chapter. मजा ही आ गया था, because the message was given is amazing. बहुत ही मजेदार मैसेज था और इतना खूबसूरत कोई कैसे लिख सकता है, सच में रियली हेड्स ऑफ है राइटर को। बहुत प्यारा लिखा है, बहुत लंबा ज़रूर है लेकिन मज़ेदार बहुत है, क्योंकि जो थॉट को इन लोगों ने एक फैब्रिकेट किया है ना, वो बड़ा प्यारा है कि जो ये थॉट था पूरा उसके आसपास पूरी कहानी बनाई है, दैट वाज सो ब्यूटीफुल। अगर आप लिटरेचर को प्यार करते हो आपको ये चैप्टर बहुत पसंद आएगा। चलिए अब जल्दी से विदाउट एनी डिले हम स्टार्ट करते हैं कि क्या है इस चैप्टर में, क्या है पूरी कहानी। ठीक है, बहुत अच्छा लग रहा है दोस्तों, बिना कहे मेरे तुम इतना लाइक कर देते हो यार, और इससे अच्छा क्या लगेगा कि <clears throat> आप लोगों ने अभी तक हमारे पास आ, इस वक्त मुझे वैसे इसमें कुछ ज़्यादा समझ में आता नहीं है इतने सारे ये स्टैट्स वगैरह, लेकिन ज़्यादा मुझे लग रहा है कि मोर देन 9000 अभी हमारे साथ व्यूअर्स जुड़े हुए हैं, if I am not wrong. ठीक है, आ, और अगर अभी आप सबने लाइक नहीं किया तो अपना प्यार दिखाओ और दिखा दो ट्वेल्थ वालों तुम्हारा जोश कितना है। ठीक है, अपना प्यार दिखाओ, वीडियो को लाइक कर दो इस लाइव सेशन को और, और खूबसूरत बना दो हमारे इस सेशन को। ठीक है, चलो जी, अब मैं बात करूंगा हमारी कहानी की। कहानी कहां से शुरू होती है और कैसे शुरू होती है। माइंड को रिलैक्स करो, पहले माइंड को रिलैक्स करो, बिल्कुल ये सोचो ही मत कि आपको रटना है।
नहीं सोचोगे तो सब याद रह जाएगा, अगर रटने की नीयत से जाओगे ना भूल जाओगे, ठीक है। तो सोचो मत कि रटना है भाई, बहुत सिंपल सी बात है, बिल्कुल रिलैक्स करो माइंड को। ओके, रिलैक्स कर लिया सबने, रिलैक्स कर लिया, कर लिया, रिलैक्स कर लिया, थम्स अप भेजो, रिलैक्स कर लिया ना, बिल्कुल माइंड। कहानी सुनाऊंगा, एक प्यारी सी कहानी है, आई होप। अच्छा, दस हजार, टेन थाउजेंड हमारे साथ लोग जुड़े हुए हैं क्या? बहुत अच्छी बात है। ओके चलो, मुझे खुशी होती है जब ज़्यादा से ज़्यादा लोग आते हैं, हमारा पूरा परिवार बैठता है और हम बैठ के बात करते हैं, जैसे घर में बातें होती है ना, और वही क्या चल लिया, एग्जाम चल रहा है, <laughs> ठीक है, ऐसे, ठीक है, रिलैक्स कर लिया माइंड को। हाँ मैं देख पा रहा हूँ सब लोग लाइक्स भेज रहे हैं, थम्स अप भेज रहे हैं, सो आई थिंक सब लोग रिलैक्स हो चुके हैं। ओके ओके, अब कहानी सुनते हैं, मेरी मेरी जुबान में, मेरी आवाज़ में कहानी सुनो तुम लोग, पॉडकास्ट सुनोगे अब, ठीक है। सो भाई क्या है, मैंने आपके सामने ना पूरा जिस्ट रख दिया है, फुल स्टोरी का जिस्ट रखा है, ऐसे ऐसे फ्रेजेस सेंटेंसेस इस्तेमाल करे हैं इस तरह से कि इसमें पूरी कहानी समा गई है। तो बस इन्हीं से रिलेट करते हुए हम चीज़ों को पढ़ेंगे। पहली चीज, a poor rat trap seller, thief, beggar, alone. इसका मतलब क्या भाई, एक सेलर था, सेलर भी नहीं, रैट ट्रैप सेलर था, वो रैट ट्रैप सेलर भी नहीं था, असल में वो क्या था, वो एक थीफ भी था भाई, चोरी भी तो करता था वो, अक्सर वो चोरी भी कर लिया करता था अपनी जिंदगी को, अपनी जो उसकी ब्रेड एंड बटर है उसको मीट करने के, लाइफ की जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स है उनको मीट करने के लिए वो चोरी भी कर लेता था। और क्या करता था, वो बैगिंग भी कर लेता था, भीख भी मांग लेता था। क्यों? क्योंकि उसको खाने खाने को नहीं मिल पाता था, ठीक है। ये आवाज़ कहाँ से आ रही है? मेरे फ़ोन की है? अच्छा नहीं, मेरे फ़ोन की आवाज़ सुनी है, ये इधर की आवाज़ है, इसमें साइलेंट करो उसे, ठीक है। और वो अकेला भी रहता था, क्या था वो, और अकेला रहता था, बिल्कुल अलोन रहता था, उसका कोई नहीं था। जब किसी का कोई नहीं होता तो उसकी हेल्प करने के लिए भी कोई नहीं होता, वही तो बात है। अकेला इंसान क्या ही करेगा, मुसीबत में हो, भूखा हो, गरीब हो, कौन पूछेगा उसका जब उसका कोई था ही नहीं। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि रैट ट्रैप क्या था, वो एक जो रैट ट्रैप सेलर था, वो पेडलर क्या था, वो एक थीफ भी था, सेलर भी था, बेगर भी था, और वो अलोन था, अकेला था। इतनी बात सबको क्लियर हो गई, उम्मीद करता हूँ ये बात चीज, ये तो बहुत सिंपल सी बात थी, सबको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। चलो अब ये मैंने मेरी तरफ से तो ऑफ कर दिया, बार बार मुझे डिस्टर्ब नहीं करेगा। He thinks the whole world is a big rat trap. और वो जो रैट ट्रैप सेलर था, जो पेडलर था, उसे लगता था ये पूरी दुनिया ना एक बहुत बड़ा चूहेदान है। सोचो ये पूरी दुनिया को, पूरी अर्थ को सोचो कि वो एक बहुत बड़ा चूहेदान है, और उसके अंदर जितनी भी तुम बड़ी बड़ी लंबी लंबी गाड़ियां देखते हो, बड़े बड़े महल जैसे घर देखते हो, बड़े बड़े तुम खूबसूरत क्लब देखते हो, ये जितनी भी आ, जो भी ऐशो आराम की चीजें हैं, वो सारी चीजें क्या हैं? वो सिर्फ और सिर्फ जैसे एक रैट ट्रैप के अंदर लटका दिया जाता है चारा या कोई रोटी का टुकड़ा, ये वही है जो अट्रैक्ट करने के लिए, जो जितने भी लोग हैं इस दुनिया में रहते हैं उनको ट्रैप करने के लिए, उन्हें फंसाने के लिए है, ठीक है। तो ये किसकी सोच थी? उस पेडलर की सोच थी, उस रैट ट्रैप सेलर की सोच, सेलर की सोच थी, ठीक है।
आगे देखते हैं, various types of baits in the form of comfort of life. वही बात हमने डिस्कस की कि यहाँ तरह तरह के तरह तरह के बेट्स हैं, तरह तरह की चीज़ें हैं, जिसमें फेम भी हो सकती है, मनी भी हो सकती है, मॉनेटरी चीज़ें भी हो सकती हैं, नॉन मॉनेटरी चीज़ें भी हो सकती हैं। तो ये लाइफ के जितने भी कंफर्ट्स हैं, लाइफ की जितनी भी आरामदायक चीज़ें हैं, जिन्हें हम कहते हैं कि लग्जूरियस लाइफ जी रहे हैं हम, बहुत शानदार ऐशो आराम की लाइफ जी रहे हैं, वो और कुछ नहीं, वो सिर्फ क्या है, सिर्फ और सिर्फ एक बेट है, चारा है हमें लुभाने के लिए, हमें ट्रैप करने के लिए। ओके, आगे बढ़ते हैं। That traps us into the rattrap of the world and leads miseries. अब उसमें इसका मतलब मकसद क्या होता है कि ये जो हमें चारे दिखाए जाते हैं, इनका एक ही पर्पस होता है कि हम इसमें फंस जाएं, और फंसने के बाद हमारी मुसीबतें शुरू होती हैं। याद रखना, आप कभी भी, कभी भी अगर आप ग्रीड करते हो, आपको लालच आता है और लालच में कोई काम करते हो तो आप फंसते ही फंसते हो, चाहे दुनिया का कोई भी काम हो। Whatever you have done, whatever you have done, चाहे वो आप चाहे, चाहे कोई मॉनेटरी टर्म्स में कर रहे हो, नॉन मॉनेटरी टर्म्स में कर रहे हो, अगर आपने if you have done something out of greed, then you have to pay heavily, then you have to pay heavily guys. अब उसका फिर आपको भुगतान करना ही पड़ता है, क्योंकि आपकी जो नीयत थी, जो आपका इंटेंट था, वो साफ नहीं था, उसमें लालच था। तो वो यही कह रहा है कि अगर आपने ट्रैप कर गए, आपने बेट्स में आके कुछ कर लिया, चारे को देखकर कुछ कर लिया, अपना काम किया, तो आप फंस जाते हो। इस दुनिया में यही होता है। तो जितने भी कंफर्ट वाली चीजें हैं वो सब क्या है, सिर्फ और सिर्फ एक ट्रैप है आपको फंसाने के लिए। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। और क्या कहता हूं, he was offered shelter by an old crofter. अब क्या होता है भाई, अब वो ना एक दिन वो ऐसे ही घूम रहा होता है, जा रहा होता है, कौन जो हमारा रेड ट्रैप सेलर है, वो ऐसे ही जा रहा होता है, जा रहा होता है, उसको ना कहीं कुछ रुकने की जगह नहीं मिलती और वो भूखा भी होता है। तो एक क्रॉफ्टर होता है। क्रॉफ्टर का मतलब क्या होता है भाई, आपको पता होना चाहिए। क्रॉफ्टर का मतलब इंपॉर्टेंट वर्ड है। क्रॉफ्टर का मतलब होता है एक किसान टाइप के लोग होते हैं जो किसी की जमीन पर खेती करते हैं और वो पैसा कमाते हैं इस तरह से, ठीक है। तो वो एक क्रॉफ्टर था, ठीक है, एक ओल्ड क्रॉफ्टर था। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, ओल्ड क्रॉफ्टर, ये एक ओल्ड क्रॉफ्टर था। चलो यहां से होती है कहानी की असल शुरुआत। कहानी की असल शुरुआत दोस्तों यहां से होती है कि ओल्ड क्रॉफ्टर उसे मिलता है, वो उससे कहता है मुझे रहने की जगह दे दो। अभी जो ओल्ड क्रॉफ्टर था ना, जो ये बूढ़ा क्रॉफ्टर था, या बूढ़ा मैं कह सकता हूं कि किसान बोल दो इसको, बूढ़ा किसान था, वो ना वो खुद भी अकेला था, उसका भी कोई नहीं था। अब भाई जब मिल बैठे हैं हम तीन यार, आप, मैं और तीसरा कौन है, ठीक है मैं, ठीक है, तो जब मिल बैठते हैं ना तीन यार, तो फिर क्या हो जाता है भैया, ये दो यार मिल बैठे थे, यहाँ पे दो यार मिल बैठे थे, क्रॉफ्टर और कौन, पेडलर जो था, जो हमारा रेड ट्रैप सेलर था वो, ठीक है, वो दोनों मिल बैठे। उनने कहा तू भी अकेला मैं भी अकेला, आ जा मेरे भाई, बैठते हैं बातें बातें करते हैं। इसने वहां खाना खाया, बातें करी। अब बातों ही बातों में ना उस किसान ने उसको बताया कि भाई मैं ना मैं ना गाय का दूध निकाल के ना बहुत पैसा कमाता हूँ, बहुत पैसे कमा लेता हूँ मैं। वो कह रहा नहीं नहीं मैं नहीं यकीन मानता ना, ऐसे थोड़ी। इन लोगों ने खाना पीना पीना किया, अपना हुक्का उक्का पिया, टोबैको वगैरह पिया, बढ़िया से खिचड़ी विचड़ी खाई, बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं हुई, कोई दिक्कत नहीं हुई। तो इन्होंने खाया पिया, ये याद रखने वाली बात है, इसलिए पता होनी चाहिए। खाने पीने के बाद, खाने पीने के बाद ओके, चलो सब सब बढ़िया जा रहा है, बच्चे सही कह रहे हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। ओके, खाने पीने के बाद उसने बातें बातों में कहा, बैठ नहीं जाते फिर, और कितना कमा लेते हो, ऐसे बातें होती ना, ऐसे ही वो दोनों बातें कर रहे थे बैठ के, और वही कितना कमा लेते हो, तो उन्होंने कहा अरे मैं तो दूध बेच के इतना कमाता हूँ, तुझे क्या पता कितना कमा लेता हूँ मैं। और ऐसे बातों बातों में उसने कहा मेरे पास तीस क्रॉन, क्रॉन इनकी जो करेंसी है, जो भी इनको नाम होता है करेंसी का, क्रॉन बोलते हैं ये लोग, जैसे आप रुपए मान लो आप, ठीक है, तो तीस रुपए, उन्होंने कहा मेरे पास तो तीस क्रॉन है। तो उसने कहा अरे नहीं मैं नहीं मानता, अरे ना इतना थोड़ी होता है। उन्होंने कहा रुक अभी दिखाता हूँ तुझे बैग, बैग में से निकाल के, उन्होंने निकाल के दिखा दिए। बस इसके ये तो है ही बेचारा, ये तो है ही बेचारा, इसको आ गया लालच, वही रैट ट्रैप वाला वो बेट इसको दिख गया कि भैया ये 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 फंस गया, ये ये चूहेदान में ये फंस गया कि ये पैसे पैसे, इसको लालच आया और भाई ने कर दिया काम, कर दिया काम, दिखाओ पैसा। अगले दिन क्या हुआ, अगली मॉर्निंग में, वैसे तो वो लॉक लगा के गया था क्रॉफ्टर, उसने क्या करा, सुबह उठे दोनों बाहर गए और वो लॉक लगा के गाय का दूध निकालने पहुंच गया, भैया दूध निकालने जाना है मेरे को, ठीक है, अच्छा ठीक है, तो वो दूध निकालने पहुंच गया, कोई दिक्कत नहीं। अब वो भी साथ में बाहर गया था, वैसे तो ये पैडलर भी बाहर गया था, लेकिन इसने चलाके से क्या करे, वापस आ गया और इसने शीशा तोड़ के हाथ डाल के निकाले पैसे, अपनी जेब में रखे और चलते बने। अब डर तो है, पैसा तो चोरी कर लिया बूढ़े किसान का, अब डरिए के पकड़ा जाऊंगा, भाग रहा है भाग रहा है भाग रहा है भाग रहा है भाग रहा है। अब मैंने कहा ना, जो भी काम, whatever you have done out of greed, you have to pay heavily, you can not get the satisfaction and the happiness of your life. ठीक है, आपको नहीं मिलना सुकून भाई, नहीं मिलने वाला satisfaction, you will not feel relaxed, कभी नहीं मजा आएगा कितना भी पैसा चोरी कर लो। तो इसने एक ही चोरी तो कर ली, अब भाग रहे हैं, अब भाग रहे हैं, देखो लिखा है फिर क्या, stole crofter's money earned by selling cow's milk. भाई क्रॉफ्टर की वो वाली पैसे जो उसने गाय का दूध बेचकर निकाली थी, वो इसने चोरी कर ली, शीशा तोड़ा, पैसा निकाला, जेब में रखा। आगे क्या हुआ, ही रेन अवे। देखो मैंने शॉर्ट में लिखी है चीजें, मैंने इस एम आर प्रेपोजिशन वगैरह कुछ नहीं लगाता, ये सिर्फ शॉर्ट में करने के लिए ताकि आपको याद रहे, आसान रहे, ठीक है। तो देखो यहां रेन अवे कौन कौन कौन, पेडलर, वो जो रैट ट्रैप सेलर है भाई, he ran away and found himself trapped in the forest. को दोबारा ख्याल आया जब ये भाग रहा था भाग रहा था भाग रहा था भाग रहा था, जंगल में पहुंच गया। अब जंगल में रास्ता भटक गया, अरे यार ये कहां गया, घना जंगल, एकदम डेंस जंगल था, घना डेंस जंगल, डेंस फॉरेस्ट। अब ये वहां फंस गया, अब ये ट्रैप हो गया। अब इसको भी समझ में आया कि मैं खुद ही आई गॉट ट्रैप्ड, अब मैं ट्रैप हो गया हूं, मैं ही एक उसमें जाल में फंस गया हूं। जैसे मैं लोगों को बोलता हूं ना, ये मेरी सोच है कि ये पूरी दुनिया एक रैट ट्रैप है, तो मैं खुद ही फंस गया। अब क्योंकि जंगल में कोई रास्ता नहीं है, फंस गया, पैसे चोरी के हैं, डर भी लग रहा है, लो कर लो लालच। लेकिन वहां फिर क्या होता है, अब इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कहानी का इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्वेश्चंस बनेंगे यहीं से, ध्यान से देखो। He finds a shelter at a forge of an iron master. अब ये क्या करता है, फोर्ज का मतलब ये है, यहाँ पे एक जहाँ पे भट्टी लगी हुई होती है ना, लोहे की पट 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 पिटने की, लोहा पीटा जाता है, बनाया जाता है, वो एक टेम्परेरी भट्टी, उसको समझ लो यहाँ पे। तो उसे शेल्टर मिल जाता है वहाँ पे ना, एक वो होता है आयरन मास्टर, आयरन मास्टर लोहे के बर्तन बनाने वाला, सामान बनाने वाला मान लो, ऐसे बिल्कुल नॉर्मल। वैसे आप इंग्लिश में याद रखो आयरन मास्टर, ठीक है, आयरन मास्टर आपको इतना याद रखना, क्योंकि इंग्लिश में तो लिख क्या होगा, हिंदी में थोड़ी, ठीक है।
तो वहाँ आयरन मास्टर मिलता है और <clears throat> ये उसके पास चला जाता है, लेकिन उसको खबर ही नहीं, तो अपने काम में भट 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 पीट रहा है, उसको पता ही नहीं कि कौन आ गया, ठीक है। वहाँ पे शोर में वहाँ उसके फर्नेस पे चला जाता है, भट्टी पे जाता है और उसे पता नहीं चलता। लेकिन फिर बाद में कहता है हेलो भाई साहब मैं हूँ, मुझे क्या यहाँ सोने दोगे थोड़ा सा, अगर आपकी इजाज़त हो तो। वो उसको ऊपर से नीचे देखता है, अच्छा नहीं ठीक है, बेचारा गरीब लग रहा है, इसको सोने देता हूँ भाई, उसको अलाउ कर देता है। तो ये भाई वहीं पर भट्टी के आसपास ही वहीं पर एकदम लेटते हैं, टोपी होती है अपने सर पे लगाया और ले गए, लेट गए, ठीक है जी। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट, कहानी यहां से बननी शुरू होती है। अब तक तो सब सही चल रहा था, कहानी में यहां से एक ट्विस्ट आएगा और एक इंपॉर्टेंट ट्विस्ट आएगा, <laughs> बहुत ही मजेदार ट्विस्ट आएगा। अभी तक किसी को कोई दिक्कत, कुछ पूछना हो, कुछ गछना हो, जल्दी से बता दो। और, और मैं एक बार फिर से अपना प्यार दिखाने के लिए कहूंगा आपसे कि अगर आपने अब तक अभी इस लाइव सेशन को अपना प्यार नहीं दिखाया, हमारी मेहनत को अगर आपने प्यार नहीं दिखाया, तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके अपना प्यार दिखाइए। हाँ जी, ओके, ऑल क्लियर, सबको सब कुछ समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, फाइन, ओके, हम आगे बढ़ सकते हैं। अब क्या होता है, इंपॉर्टेंट बात, iron master mistakes him as an old friend and invites him to house. अब यहाँ जो आयरन मास्टर होता है ना, वो सोचता है कि यार ये तो मेरा एक पुराना दोस्त है जो कि एक कैप्टन था। क्या कैप्टन, जो कैप्टन होता है ना, वही वही फौज वाले कैप्टन, उसे लगता है तो वो कैप्टन है, एज एन ओल्ड फ्रेंड, मेरा पुराना दोस्त है। और वो उससे कहता है कि आप मेरे घर चलो, आप मेरे, आप तो मेरे पुराने दोस्त हो, आप मेरे घर चलो, आप यहाँ थोड़ी सोओगे, मेरे घर जाना, वहाँ आराम से खाना पीना, आराम से सोना, बिस्तर पे सोना, लोट लगाना, क्या दिक्कत है। अब भाई इसने गलती से इसको समझ लिया अपना दोस्त, और फिर क्या होता है, लेकिन पेडलर रिजेक्ट कर देता है, बट एक्सेप्ट डॉटर्स ऑफर। अब इसका मतलब क्या है, लेकिन वो मना कर देता है, वो कहता है भाई पैसे चोरी के मेरी जेब में, और कहा जाता है कि चोरी का माल जैसे आता है वैसे जाता है, तो भाई मैं तो रिस्क नहीं लूंगा, मुझे लग रहा है डर, मैं घर गया, लोगों ने मुझे पहचान लिया, पकड़ लिया, तो बहुत कुटाई होगी। तो वो ये सोच के जाता नहीं भाई, मना कर देता है, बिल्कुल मना कर देता है भाई। कौन? पेडलर मना कर देता है, लेकिन वो मानता नहीं है, वो बेचारा बड़ा जिद करता है, अरे चलो ना सर, अरे दोस्त है यार तुम हमारे, ऐसी बातें करो यार, थोड़ी सो गए। फिर वो क्या करता है कि यार मेरे से तो माना नहीं, कौन? आयरन मास्टर जो होता है, वो कहता है मेरे से तो माना नहीं, मैं अपनी बेटी को भेजता हूँ। अब आती है बेटी की एंट्री, डॉटर की उसकी, और डॉटर को क्यों भेजता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, पूछ, ध्यान से देखो, पूछा जाएगा आपसे। वो डॉटर को क्यों भेजता है? उसे ऐसा लगता है कि उसकी जो डॉटर है ना, वो ज्यादा, उससे ज्यादा, जिसे कहते हैं उसके परसुएशन स्किल्स जो है ना, कन्विंसिंग पावर है, वो ज्यादा है। किसकी? डॉटर की। किसके? आयरन मास्टर की डॉटर की। इसलिए वो भेजता है कि उसकी कन्विंसिंग पावर, परसुएशन स्किल्स उसके ज्यादा है। ध्यान से सुनो, ठीक है। अब भाई वो जाती है, वो कहती है अरे आप तो हमारे वालिद साहब के, आप तो हमारे पिताजी के दोस्त हैं, हमारे अब्बा बताते हैं कि आप उनके दोस्त हैं, ऐसे वो उनसे कहती है, वो कहते हैं नहीं मैं फिर भी नहीं जाऊंगा, नहीं जाऊंगा, नहीं जाऊंगा। लेकिन फिर वो एक बहुत प्यारी सी बात बोल देती है, वो उसके सामने एक कंडीशन रखती है, भाई आप चलो, अगर आपको अच्छा ना लगे आपको हम रो-, जबरदस्ती नहीं रोकेंगे, आराम से रुकना बस और फिर चले जाना, कोई दिक्कत नहीं है, एक रात रुक जाओ चले जाना, हम आपको परेशान नहीं करेंगे, जबरदस्ती नहीं रोकेंगे, आपकी मर्जी, आप जब चाहिए चाहें आप आजाद हैं, ठीक है। तो जब उसको इस तरह से कन्विंस करती है वो मान जाता है। कौन मान जाता है? Rat trap seller. क्या किया हुआ है उसने?
उसने तीस क्रॉन चुरा रखे हैं। किसके? क्रॉफ्टर के, जो कि एक बूढ़ा किसान था उसके। ठीक है, इतना क्लियर है? हाँ क्लियर है। इसने गलती क्या करी है आयरन मास्टर ने? उसे अपना ओल्ड फ्रेंड समझ रहा है जो कि एक कैप्टन है। क्लियर है? आगे बढ़ जाए। चलो जी आगे देखते हैं अब क्या होता है। भाई वो उसको, उसको अपने घर ले जाते हैं। घर ले जाके उसकी खूब सेवा पानी होती है, बढ़िया से खिलाया पिलाया जाता है। उसको कहा जाता है, एक नौकर को बुलाया जाता है, इधर आ, इधर आ भाई, देखियो हमारे दोस्त हैं, इसका क्या हाल बना रखा है। अब उसको ऐसा लगता है कि उसकी हालत खराब थी ना, तो कहता है भाई बाल वाल काटो, इनके नहलाओ धुलाओ, कपड़े पहनाओ। वो अपने कपड़े उसको ऑफर करता है, किसको? पेडलर को, और कहता है रेड सेलर को कि भाई इसके ना बाल वाल काटो, दाढ़ी वाड़ी बनाओ, बढ़िया से इसको सजाओ संवारो, खिलाओ पिलाओ। अब भाई असल रूप निकल के आ जाता है। जब बाल वाल कट जाते हैं, मुंह धुल जाता है, फिर तो इंसान की पहचान हो जाती है ना। ठीक है, कितना ही बहरूपिया हो, कितना ही मिलता जुलता हो, बट जब पूरा धुल धला के सामने आ गए, उन्हें लगा कि अब तो ये भाई ये तो मेरा दोस्त नहीं है। वो कहता है, तूने मुझे बताया क्यों नहीं, तू मेरा दोस्त नहीं है? तो वो कहता है मैंने कब कहा कि मैं तुम्हारा दोस्त हूँ? तो कहता है बट जब मैंने कहा तो, तो मना कर सकता था। वो कहता है भाई मेरी क्या गलती, तुमने ही मेरे को बोला, मेरे को बोलने का मौका ही नहीं दिया। तो वो फिर जब बहस होती है तो वो एंड में जो आयरन मास्टर होता है वो कहता है भाई देख बात ऐसी है, get lost, get out of my house, ये वर्ड यूज करता हूँ। क्या? Get out of my house, यहां से निकल लो, अब जो हुआ सो हुआ, निकलो यहां से। बल्कि वो नहीं मान रहा होता वो, बल्कि और वो उसे गुस्सा और आने लगता है आयरन मास्टर को। वो कहता है मैं ना मैं मैं तुम्हारी शिकायत करूंगा। एक तरह से वो कहता है कि उसे पुलिस में देने की बातें करता है कि भाई मैं तुम्हें पुलिस में दे दूंगा। उस टाइम का पुलिस जो होती थी उस टाइम कि भाई मैं तुम्हें गिरफ्तार करवाऊंगा, तुमने ये गलत किया, मेरे साथ धोखा किया है, ठीक है। लेकिन जब वो फिर मान जाता है, कहता है चल अच्छा निकल यहाँ से, बस आपको गेट आउट हो जाओ यहाँ से, इतना कहता है। अब उस पर उसकी बेटी आती है, उसकी डॉटर आती है, ठीक है, ठीक है जी। Iron master identified him but daughter invites him for Christmas Eve. अब क्या होता है भाई, वैसे आयरन मास्टर तो बड़े गुस्से में होता है, वो तो कहता है भाई निकल लो यहाँ से तुम, लेकिन उसकी जो बेटी है ना वो कहती है कि इतना तो ये डरा हुआ है, इतना तो ये जो पेडलर है ये डरा हुआ है, और हम इसको और ऊपर से इसको डरा दें और इसके साथ बुरा बर्ताव करें, बिहेव करें, तो इससे बेटर है कि हम इसको यहीं रखते हैं, क्रिसमस ईव पे भेज देंगे, वो क्रिसमस मना के चला जाएगा, अभी अभी यहीं पर रखते हैं, ऐसे बोलते हैं। तो डॉटर की बात भाई कैसे टाले, भाई पिताजी थे, वो कहते हैं चल भाई ठीक है तुम्हारी बात सही। अब क्या होता है, iron master and daughter came to know the peddler is a thief. अब भाई वो रहते हैं वहां पे, क्रिसमस ईव होती है, उन्हें खिलाया पिलाया जाता है, पेडलर भी खाता पीता है बढ़िया से, क्रिसमस मनाते हैं, ठीक है। अब वो क्या करते हैं, वो चर्च में जाते हैं। कौन चर्च में जाता है, कौन चर्च में जाता है, वो जो आयरन मास्टर होता है और उसकी डॉटर चर्च में गए होते हैं, और वो आराम से मस्त सो रहा होता है। कौन? पेडलर, ठीक है। नेक्स्ट मॉर्निंग, नेक्स्ट मॉर्निंग की बात हो रही है, अगली मॉर्निंग में वो दोनों वहां चले गए और पेडलर अकेला घर में। अब क्या हुआ, अब चर्च में उन्हें सूचना मिलती है, दे गॉट इन्फॉर्म्ड कि वो जो एक ना किसी क्रॉफ्टर के एक बूढ़े आदमी के पैसे चुराए किसी ने, और वो समझ जाते हैं कि वो बूढ़ा आदमी के पैसे चुराने वाला और कोई नहीं, वही पेडलर है जो हमारे घर में रह रहा है। उन्हें लगता है they started repenting, they repented. वो क्या करते हैं, वो पछताने लगते हैं कि यार ये हमसे गलती हो गई और अब तक तो उसने हमारे घर की भी सारी चीजें चुरा ली होंगी, पैसे गहने सब। भाई वो इस टेंशन में भागे भागे घर जाते हैं। They repented and thought he would have stolen all the things. Peddler gifts daughter a rattrap, a letter of thanks. लेकिन उसके उल्टा ऑन कॉन्ट्रेरी क्या होता है कि पेडलर ना उनकी डॉटर, जो आयरन मास्टर की डॉटर होती है ना, उसको उल्टा एक गिफ्ट दे के जाता है, एक रेड ट्रैप होता है और उसमें एक लेटर भी होता है जिसमें लिखा होता है थैंक यू, तुमने मेरे साथ इतना अच्छा बर्ताव किया, मुझे खिलाया पिलाया रखा उसके लिए। तो वो देख के वो हैरान हो जाते हैं और जो जो रेड ट्रैप सेलर जिसके जिसने चोरी की होती है वो वो इतना बदल जाता है। इनफैक्ट वो क्या करता है, वो जो उसने पैसे चुरा रखे होते हैं ना किसान के, उस क्रॉफ्टर के, ओल्ड क्रॉफ्टर के, वो पैसे भी निकाल के वहाँ रख के चला जाता, कहता कि ये उस बूढ़े किसान को दे देना। यानी वो सुधर जाता है, वो सुधर जाता है, वो एक नया इंसान बन जाता है और वो बिल्कुल बदल जाता है। फिर क्या लिखा है आगे, goodness can be awakened at any time, कि जो अच्छाई है वो कहीं भी कभी भी किसी के अंदर आ सकती है। एक बुरा चोर, बिल्कुल जो धोखेबाज आदमी है, वो भी अच्छा बन सकता है। लेकिन अच्छा बनाने के लिए you have to behave, you you have to behave like a gentleman. आपको खुद एक जेंटलमैन बनना पड़ता है, तभी आप अच्छे से बिहेव कर पाओगे। अगर आप हर किसी को कोसते रहो, बुरा, जैसे आप मान लो कोई पढ़ नहीं रहा बच्चा, उसे दिन रात कहते रहो भाई ये तो पढ़ता ही नहीं है, ये तो पढ़ता ही नहीं है, तो है ही नालायक, ये तो है ही नालायक। टीचर्स करते हैं कुछ कि भाई ये तो है नालायक, अरे पीछे बैक बेंचर्स नालायक। और फिर अब्दुल कलाम साहब आते हैं, वो बताते हैं कि जो असल टैलेंट होता है वो पीछे होता है क्लास के, ठीक है। तो यही परसेप्शन है जो चेंज करना है कि पीछे बैठा है तो क्या फर्क पड़ता है, पीछे बैठने से फर्क नहीं पड़ता, कभी कोई नालायक नहीं होता, कभी कोई हमेशा के लिए बुरा नहीं होता। अगर आप उसके साथ कंपैशन दिखाते हैं, काइंडनेस दिखाते हैं, ये वर्ड यूज करना है आपको कि रेड ट्रैप सेलर बदल कैसे गया, क्योंकि जो आयरन मास्टर की डॉटर थी उसने उसके साथ बहुत ही काइंड व्यवहार किया, काइंड बिहेव किया, कंपैशन दिखाया, लव दिखाया, केयर दिखाई, बहुत अच्छे से उसको एड्रेस किया, बहुत अच्छे से उसको ट्रीट किया और दैट चेंज्ड हिम, और इसने उसको बदल दिया। क्लियर है स्टोरी? मजा आया क्या? रोंगटे खड़े हुए इस स्टोरी को सुनने के बाद? यहां स्टोरी होती है हमारी खत्म, इससे रिलेटेड हम क्वेश्चन देखेंगे। अभी कोई डाउट आता है, कोई भी क्वेरी आती है मुझे जरूर बताइए। और अगर अभी तक आपने लाइव सेशन शेयर नहीं किया दोस्तों के साथ तो प्लीज शेयर कर देना दोस्तों, और अगर लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर देना। ओके, सो अभी कोई भी क्वेश्चन है कमेंट में पूछ सकते हो। मैं आपका वेट कर रहा हूं, आपके क्वेश्चंस देख रहा हूं। In between if you have any question you can ask.
ओके गाइस, आई होप कि आपने बहुत अच्छे से स्टोरी को समझ लिया होगा। और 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 जैसे मैं पढ़ पा रहा हूँ, ओके ठीक है, विदाउट एनी डिले हम एनसीईआरटी के क्वेश्चन देखते हैं सबसे पहले। ठीक है, थोड़ा सा पानी पी सकते हैं, गला सूख गया हमारा बोलते बोलते, पानी पीते हैं और फिर हम एनसीईआरटी के क्वेश्चन देखेंगे, क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। ओके, सो एक क्वेश्चन है आपसे पूछा गया है कि why was Adela happy to see the gift left by the peddler. कि भाई जो एडला थी, एडला नाम किसका था? अब ये सोचने में मजबूर हो जाओगे, अरे सोचना ही नहीं, लड़की का नाम है, लड़की कौन थी इसके अंदर? आयरन मास्टर की लड़की जो उसकी डॉटर थी उसका नाम था एडला। तो भाई वो क्यों खुश हो गई जब उसने देखा कि भाई उसने आ, उसके लिए पैसे छोड़ के गए, वो एक गिफ्ट के छोड़ के गया है, कौन? जो हमारा पेडलर था। तो भाई वो इसलिए खुश हुई क्योंकि उसे ऐसा लगा कि उसने उसकी तारीफ़ की है और उसको अच्छा कहा है। उसने कहा था उससे कि तुमने मुझे बदला है और तुम्हारी वजह से मैं रिफॉर्म हुआ हूँ, मैं सुधरा हूँ, इसलिए वो खुश हुई। ठीक है, ये क्वेश्चन हो सकता है why did the peddler sign himself as captain von Stell. अब वो कैप्टन जो समझ रहे थे कि वो जो कैप्टन उसका दोस्त था आयरन मास्टर का, जो कि उसका दोस्त नहीं था, ठीक है, असल में, तो जो उसने साइन किया था, जो रैट ट्रैप सेलर था, उसने उसके नाम का साइन क्यों किया था, ये सवाल बन सकता है। तो भाई क्वेश्चन में आंसर इसको सिंपल सा हो जाएगा कि भाई उसने इसलिए साइन किया था क्योंकि उसने जो बिहेव किया था, क्योंकि अब वो चेंज आदमी हो गया था और जिस तरह से ऑनर उन्होंने शो किया था, जो रिस्पेक्ट शो की थी उन्होंने उसकी तरफ, किसने, उसकी डॉटर ने, आयरन मास्टर की, तो उसने उसी तरह से उसको भी बिहेव किया और उसने कहा कि मैं भी वैसा ही बिहेव कर रहा हूं, अब मैं भी चोर नहीं रहा, मैं भी एक कैप्टन ही बन गया हूं। ठीक है, ओके, एक बहुत प्यारा सा क्वेश्चन हो सकता है, how does the peddler interpret the acts of kindness and hospitality shown by the crofter, the iron master and his daughter. तो इसका सीधा सा जवाब है कि भाई जो पेडलर था उसको, उसको क्या, जितना भी उन लोगों ने दिखाया, उसके साथ व्यवहार किया, एक क्रॉफ्टर मिला उसको, फिर आयरन मास्टर मिला, उसकी बेटी मिली, तो उन लोगों की जो व्यवहार था, जो उनका बिहेव था, उससे जो हमारा पेडलर था उसने क्या, क्या इंटरप्रेट किया, उसको क्या लगा। तो वही सीधी सी बात है, उसको ऐसा लगा कि जब, जब उस क्रॉफ्टर मिला, क्रॉफ्टर ने उसको अच्छे से खाने पीने को दिया, सबको दिया, फिर भी उसने उसको चोरी किया, उसका जो भी पैसा था, वहाँ से उसको लालच आया, बेट आया, उसको बेट की तरह उसने देखा और वहाँ पे वो फंस गया, वो खुद ही अपने जाल में फंस गया। वहीं जो आयरन मास्टर था वो गुस्सा करने लगा उस पर, जब उसको पता चला कि ये तो मेरा दोस्त है ही नहीं। लेकिन वहीं जो उसकी जो बेटी थी, उसकी जो डॉटर थी, वो उसके साथ बहुत काइंड रही, उसने कंपैशन दिखाया, उसको खिलाया पिलाया और उसको एक अच्छा इंसान बनने पे मजबूर कर दिया। तो बस जो मेन मेन कहानी आपको यही बतानी है, ये कैरेक्टर्स आपको पता होने चाहिए, तो आप इजीली इसको कर पाओगे। एक और क्वेश्चन है, what made the peddler finally change his ways, कि भाई पेडलर ने अपना रास्ता कैसे बदला। सीधी सी बात है भाई, जब उसने देखा कि उसके साथ बहुत ही कंपैशन दिखाई गई, बार बार एक वर्ड यूज होगा कंपैशन, बहुत काइंडनेस, कंपैशन दिखाया गया, काइंडनेस दिखाया गया, उसके साथ बहुत अच्छे से बर्ताव किया गया, तो भाई ऑब्वियसली उसको भी अच्छा लगा कि यार मेरे साथ कोई इतने अच्छे से पेश आ रहा है और मैं क्या फिर चोरी करूंगा। तो इसमें सिंपल सी एक ह्यूमन नेचर है कि as you sow shall you reap, कि भाई जैसा आप बोओगे वैसा आप काटोगे। वही वाली चीज़ इसके साथ हुई थी कि जब उसने उसके साथ अच्छा व्यवहार किया तो हर इंसान के अंदर अच्छाई बसती है, आपको देखने वाली नज़र होनी चाहिए। तो अब आपने when, when you behave good with others then you get the, then you get the good, ठीक है, ये इसका आंसर हो गया। ओके, और तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको जो क्वेश्चंस हैं उनके इजीली आप आंसर कर पाओगे, जितने भी क्वेश्चंस हैं, ठीक है। और क्वेश्चंस मैं सोच रहा हूँ जो हमारा लास्ट लाइव होगा ना उसमें डिस्कस करेंगे। अभी जल्दी से ना indigo पढ़ लेते हैं, indigo देखते हैं, indigo में क्या है। हमारा नेक्स्ट चैप्टर है indigo, indigo, indigo. कुछ क्वेश्चंस हमारा एक ग्यारह बारह तारीख को भी लाइव होगा मॉर्निंग में, उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे इनसे रिलेटेड और भी सारे क्वेश्चंस, ठीक है। अभी बस कहानी समझ लो, जो भी क्वेश्चंस आप पढ़ रहे हो उनके आंसर आपको यहाँ से मिल जाएंगे कहानी को देखने के बाद। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा indigo. अब indigo क्या है? indigo कोई चैप्टर एक कहानी नहीं है, ये, ये असल कहानी है। फर्क क्या है कि this is a real story, ये असल कहानी है, कोई पुरानी कहानी नहीं है या फिर मनगढ़ंत कहानी नहीं है। इसमें क्या बताया गया देखते हैं भाई। तो ये चंपारण के ऊपर है, सत्याग्रह किया था किसने, गांधी जी ने कहा किया था। ओके, आइए जल्दी से इसको देखते हैं क्या क्या है इस कहानी में। हम्म, अब इसका भी मैंने ना रस जो है, जितना जिस्ट है, जितने भी इसमें इवेंट्स हुए हैं वो सारे आपके सामने लिख दिए हैं ताकि आपको आसानी रहे इसको समझने में, ठीक है। तो देखते हैं भाई, Gandhi ji told Louis Fischer about the British departure. तो ये कहानी क्या है, लुइस फिशर है, उन्होंने अपनी किताब में लिखा है इस पूरे इंसिडेंट के बारे में, तो वही ये कहानी है। तो क्या है इसमें भाई, गांधी जी बता दो लुइस फिशर को कि कैसे ब्रिटिश डिपार्चर की शुरुआत हुई, जो उनका इनिशिएट किया गया, जो उनकी शुरुआत हुई थी वो कहां से हुआ था, ये बताया गया था। तो इनिशिएशन है, ये क्या है, इनिशिएशन है यहाँ पे।
ओके, तो 1916 में उन्होंने बताया, कौन बता रहा है यहाँ पे? गांधी जी बता रहे हैं। क्या बता रहे हैं कि भाई 1916 में यानी 1960 में Gandhi ji attended Indian National Congress. ये क्या है? इंडियन नेशनल कांग्रेस को मैंने शॉर्ट में लिखा है। इंडियन नेशनल कांग्रेस की कन्वेंशन थी जहां पे एक राजकुमार शुक्ला नाम का व्यक्ति चंपारण बिहार से उनसे मिलने आया। किससे? गांधी जी से। और ये शुक्ला साहब का ना एक बहुत बड़ा रोल है। क्या? 1916 में गांधी जी से मिलने राजकुमार शुक्ला आए जो चंपारण बिहार से थे। क्यों आए, क्या था, ये आपको पता होना चाहिए, अभी पता चलेगा। Rajkumar Shukla wanted him to see the plight of share croppers. अब वो क्या चाहते थे जो शुक्ला जी थे? अब भाई आजादी का टाइम था, जो ब्रिटिश टाइम था, ब्रिटिश में प्रॉब्लम क्या थी भाई? बढ़िया तो चल रहा था, ब्रिटिशर्स थे, सब खा रहे थे, पी रहे थे, एंजॉय कर रहे थे। देश में प्रॉब्लम क्या थी? प्रॉब्लम क्या थी अंग्रेजी राज से? सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये था कि वो लोग क्या कहते थे, वो आ, उन बहुत ज़्यादा बायस थे, वो बहुत ज़्यादा डोमिनेट करते थे और ऑपरेशन का काम करते थे, ऑप्रेस करते थे। किसको? इंडियंस को। उन पे, उनको, उनके साथ बहुत बुरा व्यवहार करते थे। जो इंडियंस थी उनकी जो हाल था, उनकी जो कंडीशन थी वो बहुत ज़्यादा ख़राब थी। तो जो उनके साथ अत्याचार किया जाता था, जो उनके साथ वो बुरा, बुरा बर्ताव करते थे, हर चीज़ में, हर चीज़ में इनजस्टिस होता था, उसके ख़िलाफ़ ही हमारे देश में लोगों में बहुत ज़्यादा गुस्सा भरा और फिर लोगों ने गांधी जी के लीडरशिप में देश की आज़ादी के लिए आवाज़ उठाई और फिर हमारा देश आज़ाद हुआ। ठीक है, तो भाई राजकुमार शुक्ला जी गए थे, उन्होंने कहा कि भाई देखो ना क्या बुरा हाल कर रखा है अंग्रेजों ने, वह हमारे किसान भाइयों के साथ, जो शेयर क्रॉपर्स कौन होते हैं? शेयर क्रॉपर्स वही लोग होते हैं जो छोटी ज़मीन पे, ऐसे किराए की ज़मीन पे काम करते हैं। ठीक है, तो वो कौन होते हैं? शेयर क्रॉपर्स होते हैं। ठीक है, छोटे किसान, छोटे किसान आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए एग्जाम में शेयर क्रॉपर लिख के आना है, सीधी सी बात है, तो ज़्यादा इसकी हिंदी मत सोचने लगना, रटने मत लगना। ओके, चलो अब राजकुमार ने क्या किया? अब जी गांधी जी तो भाई पूरे देश के लीडर थे, पूरे देश में घूमना होता था। अब वो ऐसा तो नहीं था ना कि वो जल्दी से मिल लो उनसे कोई भी, उन्हें तो सबके साथ मुलाकात करनी होती थी डिफरेंट डिफरेंट लोगों से, फिर उन पे केसेस भी चल रहे होते थे, सबका देखना होता था। तो अब गांधी जी से ना उसकी मीटिंग नहीं हो पा रही थी। किन की मीटिंग नहीं हो पा रही थी? राजकुमार शुक्ला जी की। तो शुक्ला जी पीछे पीछे, गांधी जी आगे आगे, शुक्ला जी पीछे पीछे, गांधी जी आगे आगे, ये माहौल चल रहा था। तो राजकुमार जी ने क्या किया, फॉलो किया गांधी जी को, और इतना फॉलो किया जहां भी गांधी जी जाते वहीं राजकुमार शुक्ला पहुंच जाते। कानपुर गए, कानपुर पहुंच गए। अब भाई वो कहते हैं भाई बड़ा ही हट्टी आदमी है, क्या हट्टी, रेजोल्यूट, क्या वर्ड यूज किया, रेजोल्यूट, के भाई इसके अंदर तो रेजोल्यूशन है, और भाई ये तो बड़ा ही रेजोल्यूट आदमी है, जिद्दी आदमी है, और जो ठान लेता है करता है। तो वो इंप्रेस हो गए। कौन इंप्रेस हो गया? गांधी जी इंप्रेस हो गए। किससे? राजकुमार शुक्ला से। और फिर वो मान गए, ठीक है भाई क्या बात है तुम बताओ। अब बापू मैट शुक्ला, अब बापू कौन है यहाँ? आप बापू मत लिखना, आप तो गांधी जी लिखना, ठीक है, मैंने आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए लिखा है बापू, ठीक है। तो गांधी जी मेट शुक्ला, वो शुक्ला जी से मिले इन कैलकाटा। कहां मिले? इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इवेंट है, याद रखना है कि कैलकाटा में मिले कौन? शुक्ला जी। शुक्ला जी कौन है? चंपारण बिहार का एक इंसान है, एक किसान है, एक किसान है, पीसेंट है, एक कहां का? चंपारण बिहार का। वो किससे मिलना चाहता है? गांधी जी से। क्यों मिलना चाहता है? क्योंकि किसानों के साथ गलत हो रहा है, अनजस्ट हो रहा है। वो उस अनजस्ट के खिलाफ, अगेंस्ट में वो क्या क्या चाहता है कि गांधी जी उधर आवाज़ उठाएँ और प्रोटेस्ट करें इसके अगेंस्ट, ठीक है। इतना क्लियर है? चलो जी आगे बढ़ते हैं। अब गांधी जी ने क्या किया, वो उन्होंने ट्रेन पकड़ी किसके साथ, राजकुमार शुक्ला के साथ, और कहां पहुंचे वो, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के पास। कौन से राजेंद्र प्रसाद, याद आया कुछ? जी हाँ, the first president of India doctor Rajendra Prasad. तो ये सारे मिलकर अब आपको ऐसा लग रहा है, सोचो ना जरा, ऐसा लग रहा है चौकड़ी बना के बातें हो रही हैं। बिल्कुल ऐसा ही होता था, ऐसा नहीं था कि भाई गांधी जी कहीं और थे और राजेंद्र प्रसाद जी कहीं और थे या सरदार वल्लभ भाई पटेल कहीं, ये सब लोग एक दूसरे से मिलते जुलते थे, मिलके ऐसे मिलवाते थे कि भाई आओ चलो मैं तुम्हें प्रसाद जी से मिलवाता हूँ, आओ मैं तुम्हें इनसे मिलवाता हूँ, एक दूसरे से मीटिंग होती थी, ऐसे लिंक बनते थे, नेटवर्किंग होती थी, और फिर जब सब मिलके आवाज़ उठाते थे, ऐसे होता था ये सारा काम, ठीक है। तो राजेंद्र प्रसाद जी से पहले मुलाकात नहीं हुई थी, तो यहाँ मुलाकात किससे हुई, राजेंद्र प्रसाद जी से मिलने गए, जो कि घर पे नहीं थे, जो कि घर पे नहीं थे, वहां उनके सर्वेंट्स थे। किसके, किसके सर्वेंट्स थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के सर्वेंट्स थे। उन्होंने सोचा कि ये पीजेंट है, ये भी किसान आ गए, शुक्ला जी को किसान माना, और फिर उन्होंने सोचा गांधी जी भी इनके साथ हैं तो ये भी किसान है। क्यों भाई, धोती कुर्ते में थे, और धोती कुर्ते में सादे आदमी कौन कैसे लगते, किसानों जैसे लग रहे थे। सवाल आएगा क्या कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के जो सर्वेंट्स थे उन्होंने गांधी जी को एक किसान, एक पीजेंट क्यों समझा? तो आप जवाब दोगे कि भाई इसलिए समझा क्योंकि भाई वो धोती कुर्ते में थे। क्लियर हो गया इतना? चलो जी आगे, गांधी जी गोज मुजफ्फरपुर। अब भाई उन्होंने क्या करा, वहां पे उनसे मुलाकात करी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद वहां तो मिले नहीं ऑब्वियसली। अब उसके बाद गांधी जी मुजफ्फरपुर गए, ये एक और इवेंट है याद रखना। मुजफ्फरपुर गए, वहां पे मिले जेबी कृपलानी से। अब ये कौन है जेबी कृपलानी, अब इनकी एंट्री होती है। सच्ची कहानी है भाई, ये सारी सच्ची कहानी है, तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेने का। अब किससे मिले, जेबी कृपलानी से। अब उनसे मिलके क्या बात हुई, वो थे कौन जेबी कृपलानी? देखो शॉर्ट में लिखा हुआ मैंने, गवर्नमेंट प्रोफेसर। वो उस अंग्रेजी गवर्नमेंट के प्रोफेसर थे, उस अंग्रेजी गवर्नमेंट में प्रोफेसर थे उस जमाने में। अब भाई अंग्रेजी गवर्नमेंट में, भाई जिस गवर्नमेंट में रहते हो उसके खिलाफ कैसे बोलोगे भाई, तुम्हारे तो नौकरी के वांदे हो जाएंगे भाई, तुम्हें नौकरी से निकाल दिया जाएगा बिल्कुल। लेकिन वो फिर भी सपोर्ट करते थे। किसको सपोर्ट करते थे? जो भी फ्रीडम फाइटर्स थे उनको वो सपोर्ट करते थे, इनडायरेक्टली, डायरेक्टली सामने आके नहीं करते थे, ठीक है, बट वो सपोर्ट करते थे। इस बात से गांधी जी बड़े इंप्रेस हुए, उन्होंने अप्रिशिएट किया किसको, जेबी कृपलानी को। अब याद रखना क्वेश्चन बन तो आपका आंसर होना चाहिए क्या, because he was a government officer and he was a government professor and still he was supporting all the freedom fighter. That's doubt आ रहा है, उम्मीद करता हूं किसी को कोई डाउट नहीं आ रहा। मैं थोड़ा करीब जाके देखता हूं। हम्म, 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 हम्म। इवांस चैप्टर की आपकी कल, कल शाम में आपकी रिवीजन होगी। लैग आ रहा है क्या? ओके चलो, किसी का नेट स्लो हो रहा होगा।
यहाँ तक यहाँ तक क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। आगे की कहानी क्या भाई? अब क्या हुआ, बल्कि वो मुजफ्फरपुर गए। कौन गए? गांधी जी मुजफ्फरपुर गए। वहां जाकर उन्होंने देखा कि जो वहां के वकील थे ना, लॉयर्स थे, उनको वहां पे गांधी जी ने खूब लताड़ा। क्यों लताड़ा भाई? उन्होंने कहा भाई तुम इत, वो, तुम इतनी हाई फीस चार्ज करते हो। अब हुआ क्या था, जो बेचारे किसान थे, जो भी जितने भी वो पीजेंट्स थे, फार्मर्स थे, वो बहुत ज़्यादा परेशान थे। और परेशान क्यों थे अभी ये भी पढ़ेंगे हम, परेशान क्यों थे, किस वजह से परेशान थे, क्या अत्याचार, मेन पॉइंट क्या था। वैसे तो परेशान करते ही थे, वैसे तो वो उन पे बहुत ज़्यादा एट्रोसिटीज डालते थे जो ब्रिटिशर्स थे, लेकिन उसके अलावा भी क्यों परेशान करते थे, वो मेन कारण क्या था, मेन रीज़न क्या था जिसकी वजह से पूरा हंगामा था, वो भी बताया जाएगा, अभी बताऊंगा, ठीक है। लेकिन वहाँ पे जो परेशान होने के बाद किसान क्या करेगा, कोर्ट जाएगा। वो कोर्ट जाते थे, कोर्ट में जो इंडियन सी थे, इंडियन वकील थे, वो उनसे बहुत हाई फी चार्ज करते थे। और ये बात जब गांधी जी को पता चली, गांधी जी ने उनकी खूब क्लास लगाई कि तुम्हें शर्म नहीं आती है, अपने ही भाइयों से इतनी हाई फीस चार्ज करते हो और तुम्हें दिखता नहीं कि यहाँ पे अन्याय हो रहा है, यहाँ पे इनजस्टिस हो रहा है, और फिर भी तुम इन लोगों को सपोर्ट कर रहे हो। किसको? ब्रिटिश गवर्नमेंट को। और तुम इनके खिलाफ, और अगर ये केस भी लड़ने जा रहे हैं तो तुम अपने भाइयों से इतनी फीस हाई चार्ज करते हो, कहां से देगा गरीब किसान पैसा? ऐसा कहकर डांट दिया भाई। अब जो किसान थे एकदम, वो जो लॉयर थे ना, वो एकदम, गांधी जी गलती हो गई बापू, वो एकदम फिर वो थोड़ा सेट हुए। किसने करा ये सारा काम? गांधी जी ने उनको डांटा। किसको डांटा? लॉयर्स को डांटा। क्यों डांटा? बिकॉज वो हाई फी चार्ज कर रहे थे। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, लिख दोगे? बिल्कुल लिख देंगे। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, अब कहानी देखते हैं। अब गांधी जी ने क्या किया, गांधी जी ने समस्या को समझने की कोशिश की कि ये जो शुक्ला जी है यार, ये ऐसे ही तो नहीं परेशान कर रही कि अब असल में प्रॉब्लम क्या है, जरा प्रॉब्लम तो देखूं मैं, प्रॉब्लम किस लेवल की है, क्या इस, इसको उठाने में फायदा भी है, क्योंकि जब बड़े लेवल पे प्रॉब्लम उठेगी तभी तो लोग सपोर्ट भी करेंगे, ठीक है ना। तो उन्होंने प्रॉब्लम को समझा कि किसानों के असल में प्रॉब्लम क्या है, ये नहीं कि छोटे मोटे इशू को हम उठाने लगे और उसमें फिर पूरी दुनिया कहाँ सपोर्ट करेगी, पर बड़ा इशू होना चाहिए ना, जो बड़ी मेन मुद्दा है वो देखते हैं। तो Gandhi ji understands the problem. अब प्रॉब्लम क्या थी, उन्होंने प्रॉब्लम को समझा। प्रॉब्लम थी कि जो किसान थे उनसे कहा जाता था कि 15% जो उनकी जमीन है उस पर तो indigo उगाओ, नील की खेती करो, और उसका जो पैसा है वो गवर्नमेंट को दे दो। देख रहे हो, देख रहे हो अत्याचार कि 15% मेरे लिए काम कर, मेरे लिए उगा और पैसा भी मुझे दे दे। और फिर, और फिर क्या हुआ, जर्मनी के अंदर क्या होने लगा, अब ना सिंथेटिक जो नील था, जो indigo था, वो पैदा होने लगा, लोग वहां सिंथेटिक नील बनने लगा। तो उन्होंने क्या करा ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, उन्होंने कहा अब हमें तो वहां नील नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी अगर तुम्हें इस कॉन्ट्रैक्ट से निकलना है, ये ना कॉन्ट्रैक्ट कर रखा था किसने, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इंडियन फार्मर्स से के साथ ये, ये कॉन्ट्रैक्ट कर रखा था। और फिर ये भी कहते हैं कि अगर तुम इस कॉन्ट्रैक्ट से बाहर निकलना चाहते हो, इसको कैंसिल करना चाहते हो, तो तुम्हें कॉम्पनसेशन देना पड़ेगा। देख रहे हो चालाकी, देख रहे हो इनकी। एक तो तुमने जो कंडीशन रखी, गरीब किसान जो बेचारा पढ़ा लिखा भी नहीं है, तुम उसको दबाए चले जा रहे हो, वैसे ही इतनी बुरी कंडीशन के 15% भाई तुम हमको दो, और दूसरा क्या, अगर तुम इस कॉन्ट्रैक्ट से निकलना है तो भाई हमें कॉम्पनसेशन दो, तुम एक मोटी अमाउंट हमें दो। भाई ये वाली थी प्रॉब्लम, जो मेन प्रॉब्लम थी, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि what was the problem What was the problem for peasants या farmers of that time of Champaran, ठीक है, चंपारण के जो फार्मर्स थे उनका प्रॉब्लम क्या था, तो you must tell कि भाई ये वाला प्रॉब्लम था, 50% का पहले कॉन्ट्रैक्ट था जो कि एक लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट था, and if you want to repudiate the contract then you have to pay compensation to British government, that is the problem. Okay, now next what happened, Gandhi ji went to British Association, not given information. To know the, uh, uh, detail of the matter, what Gandhi ji did, he went to association, जो British Association थी, and asked the association, just please, please, uh, just give me the details and the information regarding that contract. What is the contract? Let me, uh, uh, let me see क्या इसके अंदर प्रॉब्लम है, तभी मैं कुछ बोल पाऊंगा। तो गांधी जी गए एसोसिएशन के बाद, भाई जरा, जरा मुझे डिटेल्स तो दो, इन्फॉर्मेशन तो दो इस बारे में, क्योंकि गांधी जी खुद एक लॉयर थे। हाँ जी, पता होना चाहिए, गांधी जी खुद एक लॉयर थे। तो उन, वो लॉयर थे। अब भाई उन्होंने कहा भाई मुझे डिटेल्स दो, मुझे जरा डॉक्यूमेंट्स दो, मैं देखूं तो सर ये पूरा कॉन्ट्रैक्ट है क्या। भाई एसोसिएशन के पास गए, जो ब्रिटिश एसोसिएशन थी इन लैंड की, इन पूरे काम की, जो खेतीबाड़ी की इन्होंने बना रखी थी उस टाइम पे, वहां गए, उन्होंने मना कर दिया, कह रहे नहीं हम नहीं देते। क्यों? तो आप बाहर के आदमी, यू आर एन आउटसाइडर। याद रखना एग्जाम के इंपॉर्टेंट है, घंटी बजनी चाहिए भाई, घंटी बजनी चाहिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कि why was Gandhi ji rejected या refuse to give, to give the information about that contract. So the answer would be because British government said कि he, he was an outsider, that's why he had no access. उनके पास access नहीं था, उनको access नहीं किया, he was not given access. That's it. Is it clear or not? इतना सबको क्लियर हो रहा है? क्लियर हो रहा है? कहानी कैसे चल रही है? मजा आ रहा है? अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज लाइक कीजिएगा और लाइव सेशन को अपने और सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब क्या हुआ, अब गांधी जी माने नहीं, गांधी जी माने नहीं, गांधी जी कहे नहीं भाई मैं ऐसे नहीं जाऊंगा, और वो और ऑफिसर से मिलने जाने लगे। उनसे कहा गया कि आप तिरहुत में थे उस वक्त, एक जगह का नाम है बिहार में तिरहुत, उनसे कहा गया आप ना ये छोड़ दें, यहाँ से चले जाएं। अब गांधी जी ने कहा ऐसे थोड़ी भाई, <laughs> ऐसे थोड़ी छोड़ दूंगा। उन्होंने उनसे, उनको कहा गया कि आप चंपारण छोड़ दो, लेकिन उन्होंने जब नहीं माने, उन्होंने कहा नहीं मैं नहीं छोड़ूंगा, ऐसे लिख के दे, जाओ जो होता है कर लो, मैं नहीं छोड़ूंगा। तो उनको समन दिया गया। समन समझ रहे हो, कानूनी नोटिस, कि भाई तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ऐसे मना करने की, यानी गांधी जी के खिलाफ अब बातें होने लगी, ठीक है जी। अब क्या हुआ, अब क्या हुआ, अब जब समन मिला कोर्ट में पेश होना था। ऐसे में भाई सबकी मीटिंग हुई, इन सबकी, भाई कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी सोचने लगे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी वकील थे, if I am not wrong, ठीक है। तो ये सारे उनके टच में और जो वकील थे उनकी भी उन लोगों ने पूरी एक टीम बनाई और बैठ के सोचने लगे कि भाई अगर गांधी जी को अरेस्ट कर लिया फिर कैसे चलेगा मामला, क्योंकि 1916 के आसपास की बात है। उस वक्त गांधी जी भी थोड़ा एक्टिव ज़्यादा थे, वो भी एकदम जैसे हमने देखे हैं गांधी जी, बूढ़े गांधी जी, तो उस टाइम पे तो और ज़्यादा उनकी कम उम्र रही होगी ना, ठीक है। तो 30 साल घटा दो, मतलब 50-60 की एज थी गांधी जी की उस टाइम पे। अब, अब क्या हुआ होगा, अब भाई वो सब सोचने लगे कि गांधी जी हमारे इतने बड़े लीडर हैं यार, जेल में डाल देंगे उनको तो फिर हम क्या करेंगे, हमारी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, उनको बचाए कैसे जाए, ठीक है, ये सारा कुछ सोच रहे थे। अब गांधी जी ने क्या किया, गांधी जी ने सबको एक एक किया, उनको गैदर किया, जितने भी लोग थे, जितने भी फार्मर्स थे, उन सबको गैदर किया, उनको पूरी समस्या समझाई कि भाई देखो ये तुम्हारे साथ गलत हो रहा है, और उनका सपोर्ट किया। तो और राजेंद्र प्रसाद जी से गांधी जी ने कहा कि भाई तुम्हारे टच में जितने भी पावरफुल लोग हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, गांधी जी ने कहा तुम्हारे टच में जितने भी पावरफुल लोग हैं ना, उनसे बात करो आप, डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब आप उनसे बात करो जो भी पावरफुल लोग हैं, ताकि वो हमें सपोर्ट करें और हम इस बात को, अपने मुद्दे को, अपने मैटर को पूरी दुनिया को दिखाएँ, अथॉरिटीज के आगे पेश करें। ठीक है, ये बात हुई। अब गांधी जी जैसे ही वहाँ पे गए कोर्ट में, कोर्ट हाउस में क्या हो गया, people supported Gandhi ji, made authorities nervous, release him without any bail. जैसे गांधी जी पहुँचे, हजारों लोगों ने कोर्ट के आसपास भीड़ लगा ली और गांधी जी को सपोर्ट करने पहुँच गए, जिसपे वहाँ के जो ब्रिटिश, अ, जो कोर्ट में थे वो सारे लोग, उनके ऑफिशियल से वो घबरा गए, उनके हाथ पैर ऐसे फूलने लगे कि ये कौन है भाई, ये कौन है, ये लाठी लेके आदमी आया, बोलते कुछ नहीं, और पूरे हजारों लोग इनके सपोर्ट में पहुँच गए। वो डर गए, उनके हाथ पैर फूल गए। ब्रिटिश अथॉरिटीज क्या हो गई, नर्वस हो गई। क्या हो गई, नर्वस हो गई। इंपॉर्टेंट पॉइंट, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, वो नर्वस हो गए। क्यों नर्वस हो गए? क्योंकि thousands of people gathered court house. ठीक है, क्लियर है, लिख के आओगे ना, लिख के आओगे, ये वर्ड गैदर लिख के आओगे, थाउजेंड्स ऑफ पीपल लिख के आओगे, समझ में आ रहा है इतना? चलो जी, अब नर्वस हो गए, हाथ पैर भूल गए, हम तो उन्हें सजा देने बुला रहे थे, उन पे केस चलाने बुला रहे थे, उन्होंने कहा dismiss, case dismiss without bail. उन्होंने कहा गांधी से आ, कोई केस नहीं है, जाओ अगली हियरिंग में बात करेंगे। उन्होंने कहा अगली हियरिंग नहीं होगी, यही होगा फैसला, सारा फैसला यही होगा, आज होगा, अभी की डेट में होगा, गांधी जी ने बोल दिया। वो जज कह रहा नहीं कोई बात नहीं, हम दो दिन बात करेंगे, बीस दिन बाद, नहीं नहीं यही फैसला होगा, अभी होगा। गांधी जी भी अड़ गए, कह रहे नहीं फैसला तो आपको अभी करना पड़ेगा, मेरे पे केस चलाओ। अब उसने क्या करा, जो जज था उसने कहा भाई आप जाएँ, हाथ जोड़ते हैं हम, बल्कि गांधी जी से ही कहा कि प्लीज आप अपने लोगों को शांत करा दें, हमारे बस की नहीं है। गांधी जी ने वहाँ हजारों लोगों को शांत कराया और विदाउट बेल उनको आजाद किया गया, उनको रिहाई दी गई, बेल की गई। ठीक है, यहाँ से शुरुआत हुई थी। किसकी शुरुआत हुई थी? सिविल डिसोबीडियंस की। इसका मतलब क्या था कि जो कानूनी बातें हैं, कानूनी कार्रवाई है, वो हम नहीं मानेंगे। सिविल डिसोबीडियंस की यहाँ पे शुरुआत हुई, जो कि सक्सेसफुल भी हुआ, सक्सीड, सक्सीडेड हुआ। तो ये बात आप लिखोगे, when, when did civil obedience, uh, succeed first, तो ये क्वेश्चन हो सकता है। सो यू विल टेल कि चंपारण में जब गांधी जी थे और जब उन्होंने उनके, अ, क्या कहते हैं विदाउट एनी बेल उनको रिलीज कर दिया गया था, तब सबसे पहला सिविल डिसोबीडियंस हुआ था। ठीक है, यहाँ तक कोई डाउट, कोई डाउट जल्दी से पूछ सकते हैं, मैं पढ़ रहा हूँ आपके कमेंट्स। गांधी जी ओपी <laughs> ये अच्छा है, गांधी जी बी लाइक मैं झुकेगा नहीं, ओ my गॉड, नहीं गांधी जी नहीं हुआ तो ठीक है, मैं झुकेगा नहीं, ठीक है, लेकिन उसके बाद उन्होंने कोई एक्शन नहीं दिखाया, वो गांधी जी ऐसे ही रहे, सुम सुम काट रहा, वो करते जाओ तुम, मैं नहीं झुकने का, ठीक है। सो, बड़े मजबूत आदमी थे भाई हमारे गांधी जी, उन जैसा बनना वाकई में बड़ा मुश्किल काम है। ले स्क्रीनशॉट लेने दीजिए, मैं साइड हो गया हूँ, देख लो, आगे की कहानी पढ़ेंगे जल्दी से, अभी ये इसमें कोई डाउट आ रहा है पूछ लो।
भाई बेल नहीं मिली, हाँ बेल नहीं मिली, उन पे केस चलाया गया था ना, समन भेजा था उनको कोर्ट से, क्योंकि उन्होंने उनको कहा गया था कि आप तिरहुत छोड़ दें, उन्होंने कहा नहीं आपको मैं नहीं छोड़ने वाला, आप चंपारण छोड़ दें, उन्होंने मानी नहीं वो, और वो अड़े रहे, बल्कि मोतिहारी चले गए थे। ठीक है भाई, तो गांधी जी का सोचो यार, मैं तो सोच के बताया, मैं इमेजिन करता हूं ना, बड़ा सही मोमेंट लगता है। गांधी जी हैं, हजारों लोग उनके आसपास है, सोचो सोचो सोचो, एक बार इमेजिन करो, हजारों लोग हैं, कोर्ट है, कोर्ट में वो कह रहा है जज कि भाई बीस दिन बाद मैं पोस्टपोन कर रहा हूं, एडजर्न कर रहा हूं अभी केस, बाद में सुनवाई होगी। गांधी जी कह रहे हैं नहीं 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 नहीं, अभी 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 करो सुनवाई, मेरे पे केस चलाओ, केस चलाओ मेरे पे। और गांधी जी कह रहे हैं नहीं नहीं अभी नहीं, अभी वो जज कह रहा है नहीं अभी नहीं अभी नहीं, हाथ पैर फूल रहे हैं जज के, पसीने आ रहे हैं, सारे ऑफिशियल्स हैं वो घबरा रहे हैं कि यार हजारों लोग जुड़ गए। वो कह रहे हैं गांधी जी से प्लीज आप माशे आप इनको शांत कराएं ना प्लीज। और गांधी जी उल्टा कोर्ट उसका जज उस वो, और वहां पे गांधी जी कह रहे हैं बस सबसे अरे भाई लोग शांति शांति शांति, हाँ चलाओ जी मेरे पे केस चलाओ अब। और वो कह रहे हैं नहीं नहीं मैं केस नहीं चला सकता, आपको मैं बेल देता हूँ, बिना बे, उसके बेल के आप आप जाओ, आप पे कोई केस नहीं चल रहा, आप जाएं। सोचो क्या मोमेंट होगा, आपको गूजबम्स मिलते हैं क्या भाई? मुझे तो गूजबम्स आते हैं, ये बता दे। चलो फिर क्या होता है उसके बाद, क्या होता है अब ना सक्सेस मिल गई थी यहाँ पे, यहाँ पे ऐसा तो लगा था कि कामयाबी मिल गई, क्योंकि उन्होंने ब्रिटिश की जो चंपारण में इतना कुछ हो रहा था, अब ब्रिटिश गवर्नमेंट को झुका दिया था। गांधी जी ने खुद तो ना झुके लेकिन बाकियों को झुका डाला। ठीक है चलो जी, अब क्या हुआ, Gandhi ji met Sir Edward Gait, made a commission. अब गांधी जी ने क्या किया, इसके बाद वो एक वायसराय थे, गवर्नमेंट गवर्नर थे, उनसे मिले। कौन? सर एडवर्ड गेट। उनसे उनकी चार लंबी लंबी मुलाकातें हुई गांधी जी की। और फिर उन्होंने सर एडवर्ड ने एक कमीशन बनाई और उस कमीशन में उन्होंने जो किसानों के मुद्दे थे उसके ऊपर चर्चा करने के लिए कहा, जिसमें उन्होंने गांधी जी को बनाया जो फार्मर्स थे उनका रिप्रेजेंटेटिव। क्या बनाया? उनका रिप्रेजेंटेटिव। किसको बनाया? गांधी जी को बनाया। किसने बनाई कमीशन? सर एडवर्ड गेट ने बनाई। क्लियर है? क्लियर है भाई? मजबूर हो गए ना, मजबूर हो गए। उन्होंने गांधी जी ने चार जो मीटिंग करी किसके साथ? सर एडवर्ड के साथ। उसमें उन्होंने कहा कि भाई देखो मेरे भाई लोग हैं ये, इनके साथ ये अन्याय हो रहा है, ये इनजस्टिस है, and you have to do something for it. और उसके बाद उन्होंने फिर एक कमीशन ही मेड <clears throat> आ, क्या कहते हैं, ठीक है आगे बढ़ते हैं, पहले कंप्लीट कर लेते हैं स्टोरी, बाकी की बाद में बात करेंगे। गांधी जी, अब आ जाती कस्तूरबा जी। कस्तूरबा जी कौन थी गांधी जी की? कस्तूरबा जी कौन थी? जल्दी से जल्दी से आपसे एक पोल पूछा गया है, आपको मालूम है कस्तूरबा जी कौन थी गांधी जी की? जल्दी बताओ मुझे सब, ज्यादातर लोगों को मालूम होगा वैसे।
नोट्स पहले तो इसका जवाब देना, क्या बोलते हैं कि कस्तूरबा कौन थी, पोल का जवाब देना। नोट्स पूछ रहे हो तो टेलीग्राम ग्रुप है हमारा ऑफिशियल Dear Sir के नाम से ना भाई, ओके ऑफिशियल Dear Sir के नाम से, क्योंकि मैं Dear Sir ऑफिशियल में थोड़ा सा रहता है, तो ऑफिशियल Dear Sir के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, सारी पीडीएफ वहां मिलती है। हमारी वेबसाइट है Dear Sir डॉट इन, वहां पे पीडीएफ मिल जाएगी। सो टेंशन वाली बात नहीं है, टेंशन नको। ओके, बहू बोल रहे हो तुम लोग, ये बहू मतलब क्या है तुम्हारा? वो बहू मतलब वाइफ है ना, कुछ लोग बहू भी बोलते हैं अपनी वाइफ को। भाई बच्चों शर्म कर लो। चलो चलो चलो, ज्यादातर लोगों को पता है भाई कस्तूरबा गांधी कौन थी, हमारी गांधी जी की वाइफ थी। अब उन्होंने क्या किया, कस्तूरबा गांधी जी ने भी चंपारण में रह के किसानों की मदद करनी शुरू करी, उनको इलाज दिया। इलाज मतलब उनको जो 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 किसान गरीब थे, बीमार थे, सिख थे, उनकी सेवा की, उनको सर्व किया वहाँ पे, ठीक है। तो उनकी सेवा की और उनको उनकी जितनी भी परेशानियाँ थी उनको समझने की कोशिश की, वहाँ उनको सपोर्ट किया। गांधी जी ने भी यही काम किया, किसानों को समझाया कि भाई तुम लोगों के ये हक है, ये तुम्हारे राइट्स हैं। और दूसरी सबसे बड़ी चीज, उन्होंने इस चीज पे भी जोर दिया कि अगर तुम्हारे टीम में तुम्हें जो भी सपोर्ट करा उसमें अगर कोई अंग्रेज है, कोई ब्रिटिशर है, तो तुम्हारा वो, वो जो तुम्हारा ग्रुप है वो बेकार है, हमें ब्रिटिश की हेल्प नहीं लेनी है, हमें जो भी ग्रुप बनाना है, जो भी हमें अपने लिए काम करना है वो हमें ही करना है, हमें ब्रिटिशर्स की हेल्प नहीं चाहिए। उन्होंने इस बात पे जोर दिया और यहां से शुरुआत हुई सेल्फ रिलायंट बनने की कि भाई हम सेल्फ रिलायंट बनेंगे। यहां से गांधी जी ने समझ, समझ में आया, गांधी जी, गांधी जी ने सबको समझाया कि भाई हमें अपने पैरों पे खड़ा होना है। और तब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद साहब ने कहा कि गांधी जी ने यहां से हमें चंपारण का जो एपिसोड हुआ था पूरा, उससे हमें एक लेसन टीच किया है, हमें एक लेसन दिया है कि we have to be self reliant if we want to get the freedom, if we want our India to be an independent country. So that was the message from Doctor Rajendra Prasad, where he appreciated the efforts of Gandhi ji in all the scenario of Champaran. Okay, so ये पूरा जो स्टार्ट था ये कहाँ से था, कहाँ से था, ये कहाँ से था, ये, ये तब से था जब वो जो लुइस थे, जो इसके राइटर थे ना, लुइस फिशर, वो, वो अपनी कहानी किताब में लिखते हैं कि गांधी जी ने 1942 में मुझे बताया, 1942 में कौन सा आंदोलन चल रहा था, भारत छोड़ो आंदोलन, याद है सबको। तो जब वो बिल्कुल स्टार्ट हो गया था, सबको लगने लगा था कि भाई अंग्रेज हम नहीं टिकने वाले, अब ये निकल ही जाएंगे, क्योंकि 1942 में चल रहा था। 1942 में मुलाकात हुई किसकी, किसकी मुलाकात हुई, जो इसका राइटर है लुइस फिशर, उसकी किससे, गांधी जी से, गांधी जी से मुलाकात हुई। तो गांधी जी ने मुलाकात के टाइम पे कहा भाई देखो अंग्रेजों, तुम भी तो एक अंग्रेज हो वैसे तो, तुम भी निकलने ही वाले हो, बस अब निकलने वाले, बोरिया बिस्तर बन चुका है, 5 साल में निकल लेंगे, ठीक है। ये गांधी जी ने उनको, उसको बता दिया था। उन्होंने कहा कि इसके डिपार्चर की शुरुआत कहां से हुई, ये गांधी जी ने बताया कि अंग्रेजों को निकालने की जो शुरुआत, असल शुरुआत जो उन्हें लगता था हुई, वो हुई चंपारण से। चंपारण से कैसे हुई, वहां से ही पूरा इवेंट समझाया गया है कि किस तरीके से वहां पे राजकुमार शुक्ला उनसे मिलने आए, वो उनको फॉलो करते रहे और फिर गांधी जी उनसे इंप्रेस हो गए कि भाई ये तो बहुत सही बंदा है, इंप्रेस हो गए। फिर वो मुजफ्फरपुर गए, मुजफ्फरपुर में जाने के बाद उन्होंने वहां पे वहां पे पहले तो सबसे पहले लॉयर्स को लताड़ा कि भाई तुम ये बड़ा गलत करते हो, इतनी हाई फीस चार्ज करते हो, कितना इनजस्टिस हो रहा है मेरे किसान भाइयों के साथ। क्या इनजस्टिस था, पंद्रह परसेंट का indigo पे खेती करवा, indigo की खेती करवाते थे और उसके बाद क्या कहते थे, उसके बाद कहते थे कि भाई पंद्रह परसेंट दो। और अब, अब जैसे ही वहां से जर्मनी से आने लगा ना, पता चला कि भाई वहां से होने लगा है, अब आर्टिफिशियल बनने लगा, सिंथेटिक बनने लगा नील, तो उन्होंने कहा अब नहीं, अब नहीं खेती, अगर तुम्हें, आ, तुम्हें इस कॉन्ट्रैक्ट से निकलना है तो, तो कंपनसेशन दो हमें। अब बेचारा गरीब किसान क्या करे, तो उन्होंने इन मुद्दों को उठाया और फिर राजेंद्र प्रसाद जी से मिला और सब कुछ हुआ, ठीक है। सो दोस्तों <clears throat> अभी का हमारा जो अभी जो हमारा पूरा एपिसोड चला है, बहुत मजे से हमने इनके क्वेश्चंस को, स्टोरी को समझा है। अभी तक अगर आपको कुछ भी डाउट आया पूछ सकते हो, और अगर इसको live सेशन को आपने लाइक नहीं किया है तो अपना प्यार दिखाइए, जल्दी से इसको 5000 लाइक्स में तब्दील कर सकते हो क्या आप लोग? Can I see 5K likes here? Can I see? Okay, let's see, देखते हैं कि 5K लाइक्स हो सकते हैं विद इन 5 मिनट्स। ओके ओके सो दोस्तों उसके बाद फिर क्या हुआ, उसके बाद वो वहां पे मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर में गए, लोगों को समझाया, फिर उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट को पढ़ने की कोशिश की तो उनको इन्फॉर्मेशन नहीं दी गांधी जी को। गांधी जी ने कहा भाई मुझे इन्फॉर्मेशन तो दे दो, उन्होंने इन्फॉर्मेशन नहीं दी और उनसे कहा गया तुम निकलो यहां से चंपारण से, तुम बेकार आदमी हो, तुम तो यहाँ लोगों को बहका रहे हो, निकलो निकलो निकलो। गांधी ने कहा सुनो, मैं ही झुकेगा नहीं, अपन डटा रहेगा, तुम्हें जाओ जो करना है। और उनको ऊपर समन, कोर्ट का समन फेंक के डाल दिया कि भाई लो अब आपको पेश होना पड़ेगा कि आपने को-, आ, कैसे नहीं कहना माना। अब कोर्ट में जब गांधी जी गए तो वहां हजारों लोगों ने उनको पकड़ लिया, सपोर्ट करने के लिए पहुंच गए, और जिससे वहां का जो जज था, वहां के जो ऑफिशियल्स थे, वहां की अथॉरिटी थी, वो सब घबरा गए और कहा भाई आप जाएं, आप कौन है महाशय? तब उन्होंने कहा मैं हूं महात्मा गांधी, ठीक है। तो इस तरीके से वहां पे उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस फर्स्ट इस तरह से हुई, और गांधी जी फिर वहां सर एडवर्ड गेट्स से मिले, जिन्होंने कमीशन बनाया जिसमें गांधी जी को रिप्रेजेंटेटिव रखा गया फार्मर्स का, पीजेंट्स का, और इस तरीके से फिर इस पे काम शुरू हुआ। और चंपारण के लेसन से गांधी जी ने सबको सिखाया कि कैसे सेल्फ रिलायंट बना जाता है, कैसे हम अपने ही लोग इंडियंस मिलके ब्रिटिश के अगेंस्ट आवाज उठा सकते हैं और अपने जो राइट्स हैं उनको अवेल कर सकते हैं। तो this is the story of indigo, और जो कि बड़ी अमेजिंग स्टोरी थी। इसके एनसीईआरटी के कुछ क्वेश्चंस देखेंगे और उसके बाद बाकी की बातें करेंगे। और जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ 25 लेफ्ट, अच्छा अभी 5 मिनट तो होने में टाइम है, देखते हैं 25 लेफ्ट है 5 के लाइक्स होने में। फाइन, दोस्तों अभी तक अगर आपने इस live सेशन को शेयर नहीं किया तो शेयर कर देना अपने सभी दोस्तों के साथ, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पता चल जाए कि हम लोग ये कर रहे हैं। Okay done, thank you so much, thank you, five K likes done, thank you. बहुत अच्छा लगता है कि आप लोग इतना प्यार देते हो। तो दोस्तों अभी कोई डाउट है, कुछ भी पूछना इससे रिलेटेड कमेंट में आप पूछ सकते हो। मैं अभी पीछे से ये मैं आपको मौका देता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लो, समझ लो चीज़ों को, उसके बाद हम इसके एनसीईआरटी के क्वेश्चंस देखेंगे। If you are guys having any questions related to Indigo chapter, then you can ask. I'm here to answer you guys. And after that, I'll be covering NCERT questions of this particular chapter. Okay, <clears throat> I hope कि आप लोगों ने <clears throat> आप लोगों ने अपने क्वेश्चंस पूछ लिए होंगे। और जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ, मोतिहारी जगह का नाम है दोस्तों। कुछ लोग पूछ रहे हैं मोतिहारी क्या है। मोतिहारी बिहार की एक बहुत अच्छी फेमस जगह है।
ओके, और, और एक और क्वेश्चन है कि सेटलमेंट कितने पे हुआ था, बाद में कमीशन बनी और सेटलमेंट हो गया कि 25% रिफंड किया जाएगा। किसको रिफंड किया जाएगा? पीजेंट्स को, जिसपे गांधी जी मान गए थे। गांधी जी क्यों मान गए थे भाई? वो इसलिए मान गए थे कि भाई उन्हें ऐसा लग रहा था कि ये डेडलॉक बन गया, मतलब ना इधर से बात हो रही ना इधर से, तो उन्हें लगा कि एकदम से इस पर डन कर दो। अच्छा, ब्रिटिशर सोच रहे थे कि गांधी जी मानेंगे नहीं, 25% पे ये लॉक नहीं करेंगे, लेकिन गांधी जी मान गए। और उनके मानने का फायदा ये हुआ कि विद इन 5 ईयर्स, 5 साल ही बीते थे, और उसके बाद जो अंग्रेज थे ना, उन्होंने जो भारतीय किसान थे उनको, वहाँ के चंपारण के जो किसान थे, इनफैक्ट चंपारण के किसानों को उनकी ज़मीनें वापस कर दी और ऐसा ही सारा रूल ही खत्म कर दिया था। तो ये फायदा हुआ था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लिए अभी चैप्टर्स बहुत अच्छे से समझ में आ गए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हो सकते हैं वो परसों हम लोग लाइव करेंगे एग्जाम से जस्ट एक दिन पहले, उसमें सिर्फ और चैप्टर्स कराऊंगा, क्योंकि अभी मेरा, मेरा मकसद है आपको स्टोरी समझाना और एनसीईआरटी के क्वेश्चन करके रखते हैं, क्योंकि स्टोरी समझ के आप सारे क्वेश्चन कर पाओगे, ठीक है। ठीक है, अरे ज्यादा कुछ नहीं करना, स्टोरी समझ में आती है ना तो फिर आप सब कुछ कर सकते हो। ओके, एनसीईआरटी के क्वेश्चन देखते हैं। Why do you think Gandhi ji consider the Champaran episode to be a turning point in his life? Gandhi ji को ऐसा क्यों लगता है कि चंपारण एपिसोड इनकी लाइफ का टर्निंग पॉइंट है? सीधी सी बात है, गांधी जी वाज अ स्ट्रेंजर, तब तक वो स्ट्रेंजर ही थे, but after Champaran episode he got the popularity, कि भाई उनको पॉपुलैरिटी मिली कि एक स्ट्रेंजर बंदा था जो चंपारण गया, जिस चंपारण में गए, स्ट्रेंजर आदमी थे बिल्कुल, वहां की कोई जानता भी नहीं था, चंपारण के थोड़ी थे गांधी जी, वो तो गुजरात के थे और बिहार अलग है। वो वहां गए, वहां लोगों के साथ जेल जाने को तैयार हो गए, वहां के लोगों को इंप्रेस किया, लोगों की बात उठाई, आवाज़ उठाई, ब्रिटिश गवर्नमेंट को उनको घुटनों पे ले, लेके ला दिया। तो इस वजह से डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इंप्रेस हुए, जो कि उस टाइम पे बहुत बड़े नेता थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के, इसलिए, ठीक है। और कोई वायलेंस भी नहीं हुई, सबसे इंपॉर्टेंट था नॉन वायलेंस था, सत्याग्रह था, डिसोबीडियंस हुआ, सिविल डिसोबीडियंस हुआ first time. How was Gandhi ji able to influence lawyers, give give instances, कि गांधी जी ने लॉयर्स को इंप्रेस कैसे किया? भाई गांधी जी बहुत अननोन थे उन लोगों के बीच, और वहाँ के जो लोकल लॉयर्स थे वो हाई फी चार्ज कर रहे थे, और गांधी जी विदाउट एनी ग्रीड वो वहाँ पे सेल्फिशनेस, क्या कहते हैं, सेल्फलेस वहाँ पे लोगों के लिए काम कर रहे थे और किसानों के लिए हेल्प के लिए काम कर रहे थे, आवाज़ उठा रहे थे और जेल जाने के लिए तैयार हो गए थे। और वहाँ पे वो जो लोकल लॉयर्स थे वो सब ऐसा सब अपने लोगों के लिए आवाज़ नहीं उठा रहे थे, तो इसलिए फिर बाद में उनसे इन्फ्लुएंस होके वो लोग भी जेल गए, ठीक है। What was the attitude of the average Indian in small locality towards advocates of home rule? ये तो इतना अच्छा नहीं है क्वेश्चन, ये ज़्यादा अच्छा है। How do we know that ordinary people too contributed to the freedom movement? आपको कैसा लगता है कि जो ऑर्डिनरी लोग थे, जो सामान्य लोग हैं, वो, वो कंट्री के फ्रीडम में उन्होंने अहम रोल अदा किया? तो इसकी, इसका, इसका पता हमें लगता है दो जगहों से। पहला, राजकुमार शुक्ला जी गांधी जी से मिले, जो कि बेचारे अनपढ़ थे, जानते नहीं थे कुछ भी, लेकिन उन्होंने कहा कि भाई आवाज़ उठाओ, गलत हो रहा है हमारे किसान भाइयों के साथ और हमारे साथ। तो वो इस तरह से उन्होंने क्या करा कि without being so educated, without being a freedom fighter, he fought for the country and he did everything to persuade Gandhi ji, to convince Gandhi ji to, uh, to go to Champaran. और वहां जाके उन्होंने पूरा, अगर वो राजकुमार शुक्ला ही ना जाते तो फिर गांधी जी को कैसे पता चलते सब एपिसोड के बारे में। इस तरह से दूसरा, जब गांधी जी को जेल के लिए समन कर दिया था, कोर्ट लेके गए थे, तो वहां पे हजारों लोगों ने उनको घेर लिया था और वो सारे आम लोग ही तो थे, Thousands of people कहते थे गांधी जी, ठीक है, बट वो सारे आम लोग थे, उन्होंने फिर भी सपोर्ट किया गांधी जी को। तो इस तरह से सिर्फ सपोर्ट से, खड़े होने से साथ में इस तरह से जो कॉमन पीपल थे उन्होंने जो देश के लीडर्स थे, डिफरेंट डिफरेंट लीडर्स थे, डिफरेंट डिफरेंट जितने भी मूवमेंट हुए थे उनमें अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दिया था बाय सपोर्टिंग देयर लीडर्स, और इस तरह से देश की जो फ्रीडम थी, देश की आज़ादी थी, उसमें उन्होंने अपना रोल अदा किया था। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि Flamingo के दोनों चैप्टर्स आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर कोई डाउट आता है आप इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो। और अभी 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 की कहानी यहाँ पर खत्म नहीं होगी, कल शाम को लाइव होगा, विस्टास का लाइव होगा, और परसों परसों इनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और फुल फ्लेज क्या इंपॉर्टेंट चीजें हो सकती हैं वो परसों मॉर्निंग सेशन में होगा। तो अभी के लाइव के लिए, अभी के लाइव में हमने Flamingo पढ़ा, दोनों चैप्टर्स पढ़े, इनके एनसीईआरटी के क्वेश्चंस देखे, पूरी स्टोरी समझी। उम्मीद करता हूं स्टोरी आपको अच्छे से समझ में आई होगी, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट live सेशन में कल शाम को। तब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें ताकि आपको ट्वेल्थ क्लास की प्रिपरेशन में बहुत अच्छी हेल्प मिल सके। मिलते हैं कल।